क्वेश्चन नंबर पहला पढ़ते हैं, आप लोग पढ़िए ध्यान से अपनी अपनी किताब में। क्या कहता है, six point two, six point two का पहला क्वेश्चन कह रहा कि आकृति 6.17 फर्स्ट और सेकंड में डीई समांतर है बीसी के, डीई समांतर है बीसी के मतलब पैरेलल है। फर्स्ट में ईसी और सेकंड में एडी ज्ञात कीजिए। तो देखो भाई, पहले तो दोनों फिगर बनाना है, आप सभी बच्चे बना लेंगे, मैं भी इधर साइड बना लेता हूँ। आ, पहला फिगर मैं इधर साइड बना सकता हूँ, यहाँ तक, यहाँ तक काफ़ी दूर तक बना सकता हूँ, ठीक है, नो प्रॉब्लम। चलो तो पहले हम फिगर बनाएंगे, ठीक है, क्या करेंगे, फिगर बनाएंगे। इधर साइड आप लोग बच्चे फिगर बनाओ। चलो पहला फिगर ये ऐसा जाता है, हाँ ये ऐसे है, ये बड़ा वाला फिगर है बच्चा, और ये ऐसे है। सभी बच्चे जल्दी से फिगर बनाओ फटाफट। ये एक त्रिभुज है जिसका नाम है ए बी सी। इसमें बी सी के समांतर यानी पैरेलल एक लाइन है, इस लाइन का नाम है बच्चा डी ई, ठीक है। ये पहला फिगर बन गया, जो भी कह रहा था मैंने पहला बना लिया। इसमें देखो और क्या करने को कह रहा है, और इसमें कह रहा है कि जो बी डी है ये 7.2 सेंटीमीटर है, तो बच्चा इसे लिख लो। ए ई जो है ये 1.8 सेंटीमीटर है, वहीं ई सी जो है वो 5.4 सेंटीमीटर है। अब ध्यान से देखो हमें करना क्या है। ये हमारा आकृति 6.17 का सेकेंड नंबर फिगर है, और फर्स्ट नंबर मैं इधर साइड नीचे बना लूँगा चूंकि मेरे में जगह इधर है। हाँ ये लो, ये लो मैंने बना लिया। पहला एक समकोण त्रिभुज है जिसका नाम है ए बी सी। बी सी के समांतर एक लाइन है, इस लाइन का नाम है बच्चा डी ई। जिनके पास ये किताबें होंगी उनको सब अच्छे से पता होगा, ऐसे आपके बुक में दिया है। आप देखो क्या करोगे, सिंपल सा है यार, ये फिगर नंबर एक है। क्वेश्चन देखो मैं यहाँ पे चाहे लिख दूं, क्या निकालना हमें, इधर साइड दिख रहा है ना, हल। देखो हमें ज्ञात क्या करना है, पहले तो ये चीज आप समझ लो। आ, मैं क्वेश्चन यहाँ लिख देता हूँ। देखो फिगर तो मैंने बना दिया है, मैं यहाँ पे पहले क्वेश्चन लिख दूंगा तब फिर आप लोग को आगे बताऊंगा, ठीक है। तो बच्चा चलो क्वेश्चन लिखो, बहुत ही छोटा सा है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। क्वेश्चन क्या कहता है, कह रहा कि आकृति 6.17 में फर्स्ट और सेकेंड में, ठीक है, आकृति 6.17 फर्स्ट और सेकेंड में D E parallel B C, ठीक ना बच्चा, दिया है ना ये भाई साहब, ये डी ई जो है ये बी सी के समांतर है, दोनों में ऐसे है। तो कह रहा है कि फर्स्ट में ई सी और सेकंड में, सेकंड में की पूछ रहा है भाई ए डी ज्ञात कीजिए। कोई बात नहीं है, सिंपल सा है, कर लेंगे हम लोग। देखो करना क्या है, अब क्वेश्चन हो गया खत्म, इसका काम खत्म हो गया, इसको यहीं पे रख दो। दो फिगर दिए गए हैं, दोनों फिगर में अलग अलग चीज़ें आपको दी गई हैं। हाँ, इसमें इनकी कुछ लंबाई चौड़ाई दी गई है, वो मैंने नहीं लिखा, वो मैं लिख देता हूँ। हाँ, दूसरे नंबर फिगर में बच्चा जो ए ई है वन सेंटीमीटर है बाबू, कितना है, वन सेंटीमीटर है। वहीं ए डी जो है वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है। अगर डी बी की बात करें तो ये तीन सेंटीमीटर है। ये हमें टोटल दिया है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। देखो क्वेश्चन समझने में ही टाइम लगता है, इसको हल करने में समय नहीं लगता है, सिर्फ क्वेश्चन समझने में ज़्यादा टाइम लगता है। अब लिखो दिया है, इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे गिवन। क्या दिया बच्चा, डी ई पैरेलल है बी सी के। आपने वो आधारभूत प्रमेय पढ़ा होगा, क्या बोलते हैं उसे, आधारभूत प्रमेय, जो कहती है कि यदि किसी त्रिभुज के, यदि किसी त्रिभुज के समांतर, मतलब ये भाई त्रिभुज है एक, इसके समांतर किसी भी मतलब एक भुजा के समांतर अगर कोई एक रेखा खींची जाए तो वो त्रिभुज की अन्य दो भुजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती है। ये क्या है, आधारभूत प्रमेय है। प्रमेय यहाँ पे आप लगाओगे, ठीक है। क्या कहती है भैया प्रमेय कि यदि किसी त्रिभुज के समांतर एक अन्य रेखा खींची जाए तो वह त्रिभुज के अन्य दो भुजाओं को बराबर अनुपात में विभाजित करती है। तो उसके अकॉर्डिंग आपका हो जाएगा ए डी अपान, अरे ये पहले वाले फिगर में हम हल कर रहे हैं, ठीक है, A D upon D B, ठीक है। और ये किसके बराबर होगा भैया, A D upon D B जो है बच्चा, ये ए ई अपान ई सी के बराबर होगा, ठीक है। तो A D upon D B आप लिखो, इक्वल उधर साइड वाला ए ई अपान ई सी, ठीक है। बस सभी के मान रख दो, मान रख के फटाफट हल कर लो, हो गया काम खत्म हो गया। कितना सिंपल था ना ये, वेरी सिंपल था ना बच्चा लोग। चलो ए डी का मान देखो भाई, ए डी का मान 1.5 दिया है और डी बी का मान 3 दिया है, तो सभी को हम रख देंगे, ये 1.5 और ये 3 इक्वल ए ई, वहाँ से अगर देखो तो 1 दिया बच्चा, ये ई सी हमें निकालना है। क्रॉस मल्टीपल करेंगे हम, क्या करेंगे, तिरछा गुणा कर लेंगे। क्रॉस मल्टीपल में हमें मिल जाएगा ई सी, भैया ई सी का गुणा 1.5 में, इसका इसमें करोगे, मैं थोड़ा विस्तार से बता दे रहा हूँ चूंकि आपको समझना है। तो 3 का 1 में करोगे बच्चा ऐसे हो जाएगा, यहाँ से ई सी निकालोगे बाबू तो ये three upon one point five आएगा। चूँकि आपको ये भी पता है, आपको ये भी पता है, वो क्या पता है कि नीचे वह एक अंक पर दशमलव लगा है, ई सी बराबर नीचे से दशमलव हटाओगे ऊपर शून्य बढ़ जाएगा, ये 15 आ जाएगा बराबर 2 आ जाएगा। आप कह सकते हो कि ई सी बराबर 2 सेंटीमीटर आएगा, क्योंकि सभी मात्रक सभी भुजाएं सेंटीमीटर में दी गई हैं। ठीक है, इतना सभी को समझ में आ गया। ये मैं कमेंट देख रहा हूँ, इसमें बहुत से बच्चों के कमेंट आ रहे हैं, जैसा कि देखो अभी अभी जुड़े हैं, कुछ बच्चे नए नए जुड़े हैं, कुछ पुराने जुड़े हैं। तो ठीक है बच्चे, कोई बात नहीं, बहुत अच्छी बात है, आप लोग काफ़ी मेहनत कर रहे हैं। लिख लो जल्दी से, स्क्रीनशॉट ले लो, कुछ जो लिखने में थोड़ा गड़बड़ है वो स्क्रीनशॉट ले लें जल्दी से भाई। रोहित जी जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो। गोविंद, अमन, प्रियंका, पंकज, नीलेश और कौन है, सुरेश, सभी स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी जल्दी। ठीक है, टेक्नोलॉजी तुम भाग जाओ यहाँ से, कुछ मत करो, बिल्कुल ना करो, तुमको तुम्हारी ज़रूरत भी तो नहीं ना यार। ठीक है, क्योंकि यहाँ स्टूडेंट की ज़रूरत है। कुंज बिहारी जी समझ में आ रहा ना? चलो हो गया ना इतना। चलिए अब सेकेंड नंबर फिगर में हम लोग चलेंगे। भाई कुंज बिहारी एक ही बार कमेंट करो यार, क्या है कोई एकदम डंडा कर दिया यार। चलो कौन सा सेकेंड नंबर पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकेंड। मतलब इसमें दो पार्ट दिया गया है, ये पहले फिगर से मैंने कर लिया, अब सेकेंड फिगर से। ठीक है, अब सेकेंड फिगर से करेंगे हम लोग, चित्र नंबर 2 से। ये चित्र नंबर फर्स्ट हो गया, फिगर नंबर फर्स्ट हो गया। देखो हमने दो फिगर यहाँ पे बनाए थे ना, पहले का सोल्यूशन मैंने कर दिया, अब इसमें दूसरे का पूछ रहा है तो दूसरे का भी आप लोग करोगे। इसको मिटा दो, इससे कोई मतलब नहीं है, ये पहला हो गया। अब सेकेंड वाले पे चलो, दूसरा वाले पे चलो।
दूसरा वाला क्या कहता है, ध्यान से समझो। दूसरे में हमें क्या निकालना है भैया, एडी। क्या निकालना बच्चा, एडी निकालना है बाबू। दूसरे में क्या निकालना है, एडी निकालना है। वही प्रमेय एक समान फिर से क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे, ठीक है। वही प्रमेय क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे, ठीक है। चलिए अब ध्यान दो आप सभी क्या करना है, इधर साइड समझो। यहां पे लिखो दिया है, ये तो मैंने लिख दिया। क्या दिया भाई, जो उसमें दिया था वही इसमें भी दिया है। डीई समांतर बीसी, लिखो डीई समांतर बीसी, ये दिया है। अभी अभी मैंने बताया कि यदि किसी त्रिभुज की आधारभूत प्रमेय लगाओगे आप, जो आप प्रमेय जानते हो भाई, सिंपल सी बात है, इसको मैंने बहुत बार पढ़ाया है। यदि किसी त्रिभुज को, यदि किसी त्रिभुज को, या फिर ऐसे कहो, यदि किसी त्रिभुज की किसी भुजा के समांतर कोई अन्य रेखा उस पर खींच दी जाए तो वो रेखा उस त्रिभुज की उन दो भुजाओं को, मतलब जिसके समांतर रेखा नहीं है, जैसे भैया ये रेखा डी जो है समांतर है किसके, ये बीसी के समांतर है, लेकिन ए बी और एसी के समांतर तो नहीं है ना, ए बी और एसी के समांतर तो नहीं है। तो ये प्रमेय कहती है यदि किसी त्रिभुज के आ, किसी एक भुजा के समांतर कोई रेखा खींच दी जाए तो वो अन्य दो भुजाओं को बराबर अनुपात में विभाजित करती है। क्या करती है, बराबर अनुपात में विभाजित करती है, ठीक है। समझ गए ना सभी बच्चे, इसमें कोई झंझट नहीं ना। तो अब क्या करोगे बच्चा, इसमें भी वैसे ही कर लोगे। लिखो ए डी, थोड़ा ये कम चल रहा है ना, ठीक है, लिखो, क्या लिखोगे, लिखो ए डी अपान, अरे यही यार जो उसमें करे थे, A D upon D B, A D upon D B equal उधर साइड से ए ई अपान ए सी। चित्र हमने कौन बनाया था पहले, दूसरा ही बनाया था ना, ठीक है, ओके गुड, कोई दिक्कत नहीं है। ई सी लिखो, ई सी ए ई अपान ई सी है भाई, यार कुछ मिस्टेक हो रहा है। देखो आ, मैं आपको यहां से क्लियर कर दूं, देखो ये भुजा ए डी बटे में डी बी और ये ए ई बटे में ई सी, ऐसे होता है। यही है आधारभूत प्रमेय जो भी आप सीखे हो। सभी के मान रख दो, बस मान आ जाएगा एडी का। चलो रख दो फटाफट जो भी है, फटाफट सभी के मान रख दो बच्चा, चलो ठीक है रख दो।
ए डी का मान वहाँ क्या दिया है, कुछ नहीं दिया है तो ए डी ऐसे लिख दोगे। डी बी का मान वहाँ पे आप देखो तो बच्चा कितना दिया है, सेवन पॉइंट टू दिया है। क्या दिया भाई, सेवन पॉइंट टू दिया है। सेंटीमीटर अभी नहीं लगाओगे, लास्ट में लिख देना आंसर में। ए ई अगर वहाँ से आप देखो तो वन पॉइंट एट दिया है, और ई सी देख लो भाई तो फाइव पॉइंट फोर दिया बाबू, ठीक है, इतना क्लियर है। अब हम इधर हल करेंगे नेक्स्ट पे, हमें पता है क्रॉस मल्टीपल करते हैं, तो ए डी का गुणा करेंगे किसमें, फाइव पॉइंट फोर में, और वन पॉइंट एट का गुणा सेवन पॉइंट टू में करेंगे, तो one point eight into seven point two, ठीक है ना मिस्टर पंकज जी, समझ में आ रहा है? गोविंद, अर्पित त्रिपाठी, अमन, सभी को आ रहा है ना? चलो अब देखो क्या करोगे, यहाँ से ए डी बराबर निकालोगे तो one point eight into seven point two upon five point four आएगा, ठीक है। आप एक काम कर सकते हो, थोड़ा सा शॉर्टकट के लिए मैं आपको बता दूं, यहाँ पे एक अंक पर दशमलव है, यहाँ पे एक अंक पर है, तो आप किसी भी एक संख्या से दशमलव हटा सकते हो। तो हम इससे इसकी तुलना करके हटा देते हैं, ये मैं आपको सिर्फ कैलकुलेशन के लिए बता रहा हूँ। तो ये अट्ठारह इंटू सेवन पॉइंट टू हो जाएगा और बच्चा ये चौवन हो जाएगा, है ना, हट सकता है ना भाई, सिंपल सा है, इसमें एक अंक पे है, इसमें एक अंक पे मैंने हटा दिया। अब इसको मैं काट सकता हूँ, अठारह तीन चौवन, और तीन से काटोगे बहत्तर को आपको पता चौबीस आएगा, एक अंक पर दशमलव था इसलिए एक अंक पर दशमलव भी हो जाएगा, तो A D equal two point four centimetre, है ना, कितना आसान हो गया। अब क्वेश्चन देखो, कह रहा कि किसी त्रिभुज पी क्यू आर की भुजाओं पी क्यू और क्यू आर पर क्रमशः बिंदु ई वाई एफ स्थित है। जैसे कह रहा वैसे हम कर लेंगे, ठीक है। देखो जैसे कह रहा वैसे हम कर लेंगे। अ, इधर यहाँ तक दिख रहा है ना, हाँ ठीक है, गुड। कह रहा त्रिभुज पी क्यू आर, तो एक ट्रायंगल हम ड्रा करेंगे ऐसे जिसका नाम होगा पी क्यू आर, ठीक है। इसमें किसी को कोई मुसीबत तो नहीं ना, कोई मुसीबत नहीं ना इसमें। चलो आप क्या करोगे, देखो जिनका इंटरनेट सही नहीं, इंटरनेट सही कर लो बच्चा, इंटरनेट ठीक कर लो, मैं देख रहा हूँ, देख रहा हूँ, आप थोड़ा सा रुक जाओ, मैं देख रहा हूँ। हाँ सब कुछ ठीक है, गुड है। मार्कर में थोड़ा सा और इंक डाल लेता हूँ, ठीक है, बिल्कुल टेंशन मत लो। चलो मार्कर में थोड़ा सा और स्याही डाल लेता हूँ, तब फिर ऊपर नंबर दिया गया बच्चा, जिनको जो भी पूछना वहाँ पे इंक्वायरी करो बाबू, ठीक है। अ, दयाशंकर जी, मैं यहाँ पे आपको कोई बात नहीं रिप्लाई कर सकता हूँ, सिर्फ यहाँ पे क्लास देख लो बस, मैं बातचीत नहीं कर सकता हूँ, सॉरी उसके लिए। चलो ऊपर नंबर है, उस पर बाद में आप खूब पूछ चाँच अपना कर लो, ठीक है।
चलो अब देखो, ध्यान दो, ध्यान दो भाई। चलो क्वेश्चन क्या कहता है, ध्यान दीजिए। कह रहा कि किसी त्रिभुज पी क्यू आर की भुजाओं पी क्यू और पी आर पर क्रमशः बिंदु ई वाई एफ स्थित है। हमने क्या बनाया, पी क्यू आर एक त्रिभुज बना लिया। अब क्या करोगे इसके बाद, ध्यान दो, इसका नामकरण कर दो पी क्यू आर, ठीक है। हमने क्या किया, पी क्यू आर इसका नामकरण कर दिया। कह रहा कि बिंदु पी क्यू और पी आर पर क्रमशः बिंदु ई वाई एफ स्थित है, यानी जो बिंदु पी क्यू है उस पर ई है, ये इस पे क्या है, बिंदु ई है, और जो पी आर है उस पे बिंदु एफ स्थित है, मतलब ये ऐसे है, ठीक है, इतना क्लियर है। आगे कहता है निम्नलिखित में से प्रत्येक स्थिति के लिए बताइए कि क्या ई एफ क्यू आर के समांतर है। अब ध्यान देना, जो ये लाइन है ई एफ और ये क्यू आर, ये दोनों पैरेलल है या नहीं है, ये हमें क्या करना है, ज्ञात करना है, बताना है। कैसे करेंगे, देखो बच्चा, जो स्टूडेंट कल बीपीटी थ्योरम देखे थे, आधारभूत समानता प्रमेय, उन्होंने देखा था ना, देखा था ना कि यदि कोई त्रिभुज है जिस पर किसी एक भुजा के समांतर, किसी एक भुजा के समांतर अगर कोई दूसरी रेखा खींच दी जाती है, अगर कोई दूसरी रेखा खींच दी जाती है तो जो आकृति बनती है उसमें क्या होता है पता है, ये पी ई बटा E Q equal P F upon E, ये एफ आर होता है, होता है ना। ये होती है बीपीटी थ्योरम। डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई, अगर उसे नहीं देखे हो तो देख लो, नहीं तो कुछ समझ में नहीं आएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, देख लोगे तो समझ में आ जाएगा। राबिया जी इंटरनेट की क्वालिटी चेंज होती भैया, ठीक है। यार तुम लोग पागल हो गए हो क्या एकदम से? हाँ एकदम से पागल हो गए हो क्या? ये देखो दिख रहा है कि नहीं, पहले ये बताओ, इसमें दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है ना? इंटरनेट नहीं चल रहा आप लोग का। स्क्रीन पे ऐसे टच करो, एक बार टच करोगे ऊपर एकदम किनारे तीन डॉट बिंदु आएगा, उस पे तुम एक बार जब फिर से टच करोगे ना बच्चा, तो ऐसे ऑप्शन खुलेगा जहां लिखा होगा report, quality, caption, playback speed, help and feedback, ये लिखा होगा। तो तुम क्या करोगे, क्वालिटी पे क्लिक करोगे। क्वालिटी में तुम्हारे में चा-, 140, 240, 360 ऐसे दिया होगा, तो तुम 720 या 480 कर लो। इसके बाद तुम्हें क्लियर दिखेगा, लेकिन तुम्हारा वीडियो रुक रुक के चलेगा। क्यों? क्योंकि तुम्हारा इंटरनेट नहीं चल रहा है, ठीक है। इंटरनेट तुम्हारा नहीं चल रहा है इसलिए तुम्हें क्लियर तो दिखेगा, लेकिन वीडियो तुम्हारा रुक रुक के चलेगा, तो चिल्लाना मत। चलो ठीक है, अब समझ गए ना। और दिखने को एकदम क्लियर दिख रहा है, फुल एचडी में दिख रहा है, एकदम मस्त दिख रहा है, ये मैं खुद देख रहा हूं। चलो अब मत बोलना कि नहीं दिख रहा है, नहीं तो ब्लॉक कर देंगे, भाग जाओ यहां से। चलो मैंने सारी बात बता दिया, ठीक है।
हाँ तो भाई चलो अब हम लोग क्या करेंगे, इसको हल करेंगे। कैसे करेंगे, ध्यान दो बाबू लोग, सब लोग ध्यान दो, बहुत ईमानदारी से देखो, प्यार से। मैंने बात बता दिया, जिनको बच्चा को क्लियर नहीं हो क्लियर कर लें, ठीक है। चलो अब हम क्या करेंगे, जो चीजें दी हैं उन्हें ध्यान से देखेंगे। P E equal three point nine, E Q equal three centimetre, P F equal three point six centimetre और F R equal two point four centimetre. आप लोग किताब खोल लो, जिनके पास NCERT बुक है वो लोग क्या करेंगे, अपना किताब से देखना शुरू कर दे, ठीक है। चलो किताब से देखना शुरू कर दो। अब चलो देखो क्या होता है आगे, देखो ध्यान से। अब मतलब समझो, जो हमारी बीपीटी थ्योरम कहती है वो क्या कहती है, बीपीटी थ्योरम आधारभूत समानता परिमेय हमारी ये कहती है कि इस तरह से अगर मतलब आकृति बनी है, ठीक है, इस तरह से आकृति बनी है, मतलब कोई त्रिभुज दिया गया है जिसमें किसी एक भुजा के समांतर कोई दूसरी रेखा अगर हम खींच देते हैं तो जो आकृति बनती है उनकी जो भुजाएँ हैं P E upon E Q वो बराबर होती हैं P F upon F R के। तो क्या होती हैं, ये दोनों लाइनें समांतर होती हैं। तो हम इसी पे इसको चेक करेंगे, ठीक है, इसी पे हम लोग क्या करेंगे, इसको चेक करेंगे कि समांतर है कि नहीं है। इसके लिए हम निकालेंगे क्या, आप यहाँ लिखो हल, हल लिखो, लिखो P E upon E Q. भाई बीपीटी थ्योरम वही लिख रहा हूं मैं बस, ई क्यू। जो बच्चे बीपीटी थ्योरम नहीं जानते डिस्क्रिप्शन में लिंक है, देख लो। आगे देखो, फिर बराबर ई, ये sorry P F upon F R क्या हो जाएगा, P F upon F R, ठीक है। बस सभी का मान रख दो, सभी का मान रखने के बाद हल करोगे तुम, अगर दोनों बराबर आ जाएगा तो लिख देना अतः पहली स्थिति के लिए E F parallel to Q R, मतलब पहली स्थिति के लिए ई एफ जो है क्यू आर के क्या है, समांतर है। समझ गए ना बच्चा, क्या है, समांतर है, ठीक है। चलो अब कोई सवाल है तो बोलो जल्दी से, फटाफट बोलो, ठीक है ना, अब कोई दिक्कत नहीं ना। चलो चैप्टर नंबर छः है भाई, सर, अ, सरवन जी, चैप्टर नंबर छः, चैप्टर नंबर छः है। अ, चलो आधारभूत समानता परिमेय डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई बच्चा, जाके देख लो जिनको नहीं देखा जिन्होंने। हाँ चलो पीई का मान 3.9 दिया है, हम यहाँ पे रख देंगे पीई की जगह पे 3.9, E Q, E Q 3 centimetre दिया है इक्वल। अब देखो पी एफ पी एफ और एफ आर सब रख दो। पी एफ 3.6 और एफ आर 2.4, यानी ये 3.6 है, ये 2.4 है। हल कर लो दोनों को, देखो दोनों बराबर आते हैं कि नहीं आते हैं। अगर बराबर आएंगे तो तुम लिख दोगे कि हाँ ये क्यू आर समांतर है ई एफ के, और अगर बराबर नहीं आएगा तो लिख देना ये समांतर नहीं है। चलो लिखो, हल करो। हमें पता है आप लोग हल करना जानते हो, कैलकुलेशन करना जानते हो भाई। ऊपर से दशमलव हटाओगे तो ये 39 बन जाएगा, नीचे एक जीरो बढ़ जाएगा। अगर इसमें देखें तो एक एक अंक पर दशमलव है, वन वन डिजिट पे क्या बाबू पॉइंट है, तो एक एक अंक पे है तो दशमलव आप हटा दोगे, क्योंकि दशमलव जो है बराबर अंक पर है, आप हटा सकते हो, कोई चेंजिंग नहीं होगी। इनको आप कैलकुलेशन करोगे, जब इनको हल करोगे तुम तो क्या आएगा पता है? इनको काट के देख लो आप, तेरह बटा ये तीन दामा दस ना, और ये कितना आएगा, दो से काट लो इनको, नहीं तीन बारह से काटो तो बारह तिया छत्तीस, बारह दूना चौबीस। आप ये देख रहे हो दोनों बराबर आ रहा है कि नहीं? जल्दी बोलो, इक्वल है नहीं, बराबर है ना, नहीं बराबर है ना, तो तुम क्या लिखोगे नीचे, ये बराबर नहीं है, आप ऐसे बराबर लिख के काट दो, मतलब कि ये दोनों बराबर नहीं है। आप क्या लिखोगे पता है? अब आप लिखोगे, आ, साइड में दिख रहा है क्या, नीचे भी दिख रहा है, मैं एक लाइन नीचे भी लिख सकता हूं ना, हाँ एक लाइन में नीचे भी लिख सकता हूं। ये लो मैं घेर के लिख दे रहा हूं थोड़ा सा, ये उतना करने के बाद तुम इसको लिखोगे ऐसे सभी, हाँ क्या लिखोगे, लिखोगे यहाँ, हाँ इसको लिखने के पहले यहाँ एक काम करो, इसके आगे जगह होगी कोष्ठक में लिख लो बीपीटी प्रमेय से, बीपीटी प्रमेय से। जो लोग चाहे वो हिंदी में लिख ले, हिंदी में क्या लिखोगे, आधारभूत समानता प्रमेय से, ठीक है। ये बराबर क्यों हुआ, बीपीटी थ्योरम से, बीपीटी प्रमेय यानी हिंदी में आधारभूत समानता प्रमेय से ये दोनों क्या था, ये बराबर था। अब यहां आप लिखोगे यहां पीई अपान ई क्यू, अरे यही उतार देना यहां वाला बराबर, और ये P F upon F R, और तुम बराबर का चिन्ह काट दोगे। बराबर का चिन्ह काट क्यों दोगे, इसलिए काट दोगे क्योंकि ये हल करने पे दोनों बराबर नहीं आया है, ठीक है। इसका मतलब ये क्या है, बराबर नहीं है, ठीक है, है।
ये ठीक है। अतः अतः क्या बोल रहा था हमें करने को भाई, ई एफ समांतर क्यू आर ना, ई एफ समांतर क्यू आर नहीं होगा। क्या होगा, ये समांतर नहीं होगा क्योंकि ये बराबर नहीं आया। ठीक है ना बच्चा, इतना क्लियर है। जल्दी से लिख लो, उतार लो सभी बच्चे। भाई समझ में आ रहा शेखर अवस्थी, आ रहा ना समझ में? हनुमान प्रसाद अग्रहरी, सरवन सिंह, बच्चा देखो एकदम मस्त दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं बाबू, ठीक है। सुशील कुमार, तुमको नहीं पढ़ना तो तुम जाओ यार, कितना देर चलेगा क्या कैसे, फालतू की बकैती मत करो। हाँ, क्योंकि जो बच्चे पढ़ने वाले हैं वो पढ़ेंगे। अभी तो क्लास शुरू नहीं हुई, अब तुम कह रहे हो कितना देर चलेगा, काहे तुमको लगी है का? लगी है तो जाओ पहले करके आओ। चलो लिख लो जल्दी से, ये बहुत ही आसान है, वेरी सिंपल है, बहुत ही सिंपल है, सामने आपके लगा है, लिख लो। उसके बाद फिर हम इसको मिटा के आगे बढ़ेंगे। एकदम मस्त दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं। सभी बच्चे ये जान लें, ये क्लास रेगुलर PVR study 3.0 channel पे हर दिन होती है। PVR study 3.0 चैनल पे डेली होती है, इस चैनल पे नहीं होती जहां आप देख रहे हो, तो इसलिए याद रखना। हो सकता है आप इसे हमारे दूसरे चैनल पे देख रहे हो, क्योंकि हमारे और भी चैनल हैं, कई चैनल हैं, तो आप PVR study 3.0 चैनल जरूर देखें, उस पर हर दिन क्लास चलती है। तो ये पहले कंडीशन के लिए हो गया भाई। अब इसमें और भी कई सवाल दिए गए हैं, आ, मैं इनको मिटा दूंगा। पहला क्वेश्चन इसमें का, बाकी सारा सवाल वही है, इसमें सेकेंड पार्ट है। अब हम सेकेंड पार्ट पे चलेंगे, आप लोग जल्दी से मिटाओ इनको, चलो ठीक है, लिख लिए हो ना सभी। चलो अब हम सेकेंड पार्ट पे चलेंगे, सभी बच्चे चलेंगे हमारे साथ, ठीक है ना बच्चा। चलो तो ये चीज तो हमें नहीं मिटाना है, ये हमें नहीं मिटाना क्योंकि इसी पे हमें क्या करना, ट्राई करना सब में, ठीक है। इसी पे हमें क्या करना है, सबको ट्राई करना है, तो हमें वो परमीय नहीं मिटाना है, बाकी ये सब चीजें मिटा देना है। मुझे ये बताओ इसमें कितने पार्ट हैं। जिन बच्चों के पास NCERT गणित की किताब है उनको सब दिख रहा होगा कितने पार्ट हैं, और जिन बच्चों के पास कोई दूसरी प्रकाशन है, मनोहर प्रकाशन है, राजीव प्रकाशन है, लक्ष्मी प्रकाशन है, कोई भी, उन्हें परेशान नहीं होना है क्योंकि सिलेबस वही है भाई, ठीक है। आपका त्रिभुज का चैप्टर चल रहा है, छठवां चैप्टर आप देखो तो प्रश्नावली one A one B one C कहीं ना कहीं ये सारे सवाल दिए गए हैं, ठीक ना। तो परेशान नहीं होना बिल्कुल भी, समझने की कोशिश करना। चलो सवाल नंबर दूसरे पे हम लोग बढ़ते हैं आगे। दूसरे में क्या क्या दिया है, ध्यान दो भाई। सुभाष यादव जी ठीक ठाक हो ना? चलो देखो सेकेंड पार्ट में दिया बच्चा पी ई चार सेंटीमीटर, क्यू ई चार दशमलव पांच सेंटीमीटर। लिखो पी ई चार सेंटीमीटर, उसके बाद और कुछ दिया है क्यू ई 4.5 सेंटीमीटर। ध्यान देना जो जो दिया है मैं वही लिख रहा हूं, बाकी कुछ नहीं कर रहा हूं, ये तुम्हारी किताब में दिया है। हाँ चलो आगे का दिया है पी एफ, इसमें पी एफ भी दिया है आठ सेंटीमीटर, और इतना ही नहीं इसमें आर एफ भी दिया है भाई नाइन सेंटीमीटर। इतना क्लियर है ना बच्चा, ये दिया है। अब ध्यान से देखो आगे क्या होता है, बहुत ही प्यार से देखो, ये दिया है क्वेश्चन। एक बार फिर से पढ़ो, जो नए बच्चे अभी अभी आए हैं उनके लिए एक बार सवाल हम फिर से पढ़ेंगे। कह रहा है कि किसी त्रिभुज पी क्यू आर की भुजाओं पी क्यू और पी आर पर क्रमशः बिंदु ई व एफ स्थित है। हमने क्या किया, एक त्रिभुज बनाया जिसका नाम रखा पी क्यू आर। कह रहा था कि भुजाओं पी क्यू पर बिंदु ई और पी आर पर बिंदु एफ स्थित है, तो हमने क्या किया, इनको बिंदु को स्थित कर दिया। इतना ठीक है, मैंने एक लाइन खींच दिया जो कि क्या हो गई, क्यू आर के समांतर हो गई। भाई वैसे भी हो जाएगी सिंपल सी, जैसे क्वेश्चन में कह रहा था। तो कह रहा कि निम्नलिखित में से प्रत्येक स्थिति के लिए बताइए कि क्या ई एफ समांतर है क्यू आर के। देखो ये समांतर तब होगा जब हम बीपीटी थ्योरम लगाएंगे, आधारभूत समानता प्रमेय। डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई, जो बच्चे बीपीटी थ्योरम नहीं देखे जरूर देख लें, क्योंकि बिना बीपीटी थ्योरम आधारभूत समानता प्रमेय की तुमको ये समझ में पक्का नहीं आएगा, ठीक है, तो उसको जरूर देख लेना। और वो जिस चैनल पे है उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, दूसरा चैनल है, लेकिन क्या है बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। चलो, और उसी चैनल पे रेगुलर ये क्लास भी चलती सुबह आठ बजे से, जिस पे बीपीटी थ्योरम के आपको वीडियो मिलेगा उसी पे चलती सुबह आठ बजे से ये क्लास। ऊपर नंबर दिया गया उस पर संपर्क करना अगर कुछ पूछना है तो। चलो इसको भी ट्राई कर लो। देखो पी का मान दिया चार सेंटीमीटर, रख दो तुम चार सेंटीमीटर, जो भी दिया रख दो फटाफट। ये लो, इसकी जगह पे हमने रख दिया फोर। अब देखो ई क्यू, ई क्यू या क्यू ई दिया है ना यहाँ पे, आप ध्यान दो, क्यू ई या ई क्यू का मतलब वही है, चाहे तो हम इसको ऐसे बोलें ई क्यू या क्यू ई बोलें, दिया तो वही है। तो ये कितना दिया इसको लिख दो फोर पॉइंट फाइव ना। जल्दी से सभी बच्चे लगा के बताओ मुझे आ रहा बराबर कि नहीं आ रहा है भाई, ई क्यू या क्यू ई फोर पॉइंट फाइव नीचे रख दो बराबर पी एफ, पी एफ का दिया है हमें, पी एफ आठ दिया है, और एफ आर या आर एफ मतलब वही है ना भाई, चाहे एफ आर बोलो चाहे आर एफ बोलो, मतलब वही है। तो ये नौ दिया है, बस इसे हम क्या करेंगे, हल करेंगे। हम देखेंगे नीचे एक अंक पे दशमलव है, ऊपर हम एक जीरो बढ़ाएंगे, नीचे का दशमलव हटा सकते हैं, कैलकुलेशन करना हमने सीखा है। हाँ, इसे काट दो, पाँच अठे चालीस, पाँच नौ पैंतालीस, इक्वल आठ बटा नौ। हमने क्या देखा, हमने ये देखा कि दोनों बराबर है, L H S equal R H S है, है ना, बराबर है। बोलो जल्दी से बोलो, फट से लिखो, ये दोनों इक्वल है ना बच्चा, बराबर है ना। तो तुम क्या लिखोगे स्पष्टीकरण में, इसको इतना कर लो, उसके बाद लिखोगे आप, चलो लिखो जल्दी लिखो, लिखो लिखो फटाफट लिखो। यहाँ पे मैं स्पष्टीकरण लिखवा रहा हूँ खाना में, इतना करने के बाद उसको लिखना जरूरी है, ठीक है। ये सवाल है, ये इसका सलूशन है, फिर ये क्या है, स्पष्टीकरण लिखना जरूरी है। क्या लिखोगे, यहाँ लिखोगे लास्ट में, यहाँ यही लिख दो प्रमेय जो दी गई थी, P E upon E Q equal P F upon F R है। भाई देखो ये बराबर है ना, यहाँ पे देखो मैंने अभी पहले वाले में बराबर का चिन्ह लगा के काट दिया था, मतलब बराबर नहीं थी। तो क्या लिखोगे, अतः E F parallel Q R, इसलिए ई एफ जो है क्यू आर के समांतर होगा। क्यों होगा, आधारभूत समानता प्रमेय से, बीपीटी थ्योरम से। डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई, मैं फिर से बता रहा हूं, जो बच्चे बीपीटी थ्योरम नहीं देखे वो जरूर देख लें, ठीक है। चलो, तो ये आपका प्रश्नावली छः दशमलव दो सवाल नंबर दो part first and second complete हो चुका है। मैं सामने से हटता हूँ, आपके लिए कुछ सेकंड का टाइम है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, नोट कर लो, उसके बाद फिर हम इसका अगला पार्ट करेंगे। ध्यान से देखना, बहुत ही प्यार से देखना। चलो हो गया ना, लिख लिए सभी बच्चे, आगे बढ़े। चलिए अब ध्यान दीजिए, अब क्या होगा, ये तो आपका हो गया। अब इसको मिटा दो क्वेश्चन, मैं यहीं से मिटा रहा हूं चूंकि, हाँ एक बात और, चूंकि मैं थ्योरम तो नहीं मिटाऊंगा हर बार, लेकिन आप लोग क्या करोगे, पहला प्रूफ करने के बाद दूसरा फिर इसको अलग से फिर से लिखोगे ऐसे, और ब्रैकेट में ये समान आधारभूत समानता प्रमेय, आधारभूत समानता प्रमेय या फिर बीपीटी थ्योरम, बीपीटी थ्योरम लिखना ना भूलना, ठीक है। चलो, अरे बीपीटी मतलब वही बेसिक प्रोफेशनल और प्रमेय या थ्योरम, ठीक है।
थर्ड पार्ट पे हम लोग चलते हैं। तीसरा पार्ट देखो ध्यान से। जो नए छात्र जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन ऑन करें, नोटिफिकेशन की बटन जरूर दबाएं जिससे कि उनको क्लास की सूचना भी मिल सके। ठीक है, बिल्कुल फ्री क्लास होती है यूट्यूब पे, आप हर दिन देख सकते हो सुबह आठ बजे से PVR study three point zero channel पे, हर दिन सुबह आठ बजे से। चलो PVRstudy तीन दशमलव जीरो चैनल पे हर रोज। तो भैया इसमें का अगला कौन सा दिया है, तीसरा पार्ट देखो का का दिया है, लिखो सभी। पी क्यू इसमें दिया है, तीसरा पार्ट पी क्यू 1.28 सेंटीमीटर, इसमें पी आर भी दिया है 2.56 सेंटीमीटर, इसमें पी ई भी दिया है 0.18 सेंटीमीटर, और का दिया है हमें, हमें एक चीज और दिया है, वो का दिया है, देखो ध्यान दो आप लोग, पी एफ ये दिया है 0.36 सेंटीमीटर। ये इतनी चीजें यहाँ पे दी गई हैं। अब हम लोग फिर से बीपीटी थ्योरम में इनको रख के क्या करेंगे, एक बार फिर से ट्राई करेंगे, ठीक है ना। कोई समस्या होगी तो निसंकोच कमेंट करना, बिल्कुल टेंशन मत लेना, क्वालिटी चेंज करके देखो एकदम मस्त दिखेगा। चलो अब क्या करेंगे हम लोग, ध्यान दीजिए। देखो पी ई का मान दिया है क्या, हाँ दिया है 0.18, हम रख देंगे 0.18। उसके बाद देखो ई क्यू, ई क्यू कहीं दिया है, नहीं दिया है। अब हमें ई क्यू तो दिया ही नहीं, अब क्या करेंगे, अब बड़ी मुसीबत आई। देखो समझो, ई क्यू मतलब ये वाला जो भुजा है हमें इसका मान नहीं दिया है, दिख रहा ना आपको डॉट डॉट दिख रहा ना भाई। अब तुम ये सोचो कि अगर पी क्यू दिया है और इसमें से हम पी ई घटा दें तो ये आ जाएगा ना, तो हम क्या लिख सकते हैं इसको, इसको हम लिख सकते हैं पी क्यू माइनस ये कौन सा मान है, पी ई, ठीक है। एक लाइन और आगे बढ़ा लेंगे, अब जाने दो, P Q minus P E, ठीक है, इसका मान अभी रखेंगे बाद में, ठीक है ना भैया। कुंज बिहारी जी आ रहा समझ में, अब ध्यान दो, तीन भी है, ठीक है। चलो अब देखो हमें पी एफ का मान दिया है, पी एफ का मान दिया है जीरो पॉइंट तीन छः, और देखो एफ आर भी दिया है का, या ई एफ दिया, ओ आर एफ कहीं दिया है, एफ आर या आर एफ कहीं दिया है, बोलो जल्दी बोलो, दिया है नहीं दिया है, ये कहीं दिया ही नहीं है। तो क्या करोगे भैया, ये देखो ये नहीं दिया एफ आर, ये हमें दिया ही नहीं है, तो हम क्या करेंगे, इसको भी निकालेंगे जैसे उधर निकाले थे, यानी हम पूरे में से पी आर से अगर हम पी एफ घटा देंगे तो एफ आर आ जाएगा। तो हम लिखेंगे P R minus P F, बस हो गया। सबका मान रख दो, फटाफट निकाल लो, इनके मान पहले से रखे हैं, तो हम लिखेंगे zero point one eight. P Q का मान देखो बच्चा दिया है वन पॉइंट टू एट दिया है, ये जीरो पॉइंट तीन सिक्स ऐसे लिख लोगे। पी आर, पी आर दिया है टू पॉइंट फाइव सिक्स, इसमें किसी को कोई झंझट नहीं है। माइनस का पी एफ, पी एफ दिया है जीरो पॉइंट थ्री सिक्स। हल कर लो बस, अगर दोनों बराबर हैं तो लिख दोगे समांतर है, ये, ये समांतर है, और अगर बराबर नहीं आते हैं तो लिख देना नहीं समांतर है, बस हो गया। चलो यहाँ पे देखो बराबर बराबर अंक पे दशमलव लगे हैं, तो हम दशमलव को हटा सकते हैं बिना कुछ करे। ये लो, अगर हम यहाँ पर देखें, अ, एक मिनट देखो यार, यहाँ पीई का मान रखना था भाई, हाँ पीई का मान भी तो रखना था ना बाबू। देखो हमने पी क्यू का तो रख दिया, पीई का कौन रखेगा, एक मिनट रुक जाओ, पहले उसको भी कर लो, उसको भी कर लो, ध्यान से देखो। पीई, पीई जीरो पॉइंट वन एट क्या दिया, जीरो पॉइंट वन एट। इसको थोड़ा सा इधर साइड खिसका लो चूंकि जगह कम है, हाँ तो one point two eight minus zero point one eight, ठीक है ना, इतना ठीक है ना, आप कोई दिक्कत नहीं ना। अब इनको पहले घटा लो तब आगे कुछ करेंगे। तो ये जीरो पॉइंट वन एट मतलब, आ, पहले इनको ऐसे लिख लो, ठीक है, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करो। चलो घटा के दिखा देता हूं मैं तुम लोग को। ये लो वन पॉइंट टू एट, पॉइंट के नीचे पॉइंट, ये जीरो है ना, घटा लोगे सिंपल सा यार। आठ में से आठ गया जीरो, दो में से एक गया एक, दशमलव एक में से जीरो गया एक, यानी कुल मिलाकर के फाइनल में आपका कितना आ गया, one point one point one zero ना, वन पॉइंट वन जीरो आ गया। इसके नीचे लिख दोगे वन पॉइंट वन शून्य बराबर। इसको भी इसमें से घटाओगे, सब्ट्रैक्ट करना आप लोग को आता है लेकिन दशमलव में है सो हम बता ही देते हैं। देखो टू पॉइंट फाइव सिक्स, इसमें से जीरो पॉइंट थ्री सिक्स क्या करोगे, घटाओगे। ये लो, ये जीरो पॉइंट थ्री सिक्स, ये जीरो, फाइव से जब थ्री जाएगा टू, यानी टू पॉइंट टू जीरो आएगा।
तो इसको हम ऐसे उतार देंगे, ये 2.20 बस हो गया। हल करके देखो क्या ये दोनों बराबर हैं आपस में। अब इसके आगे चाहे इसको तुम हल करो या ना करो, ये दोनों बराबर ना है ना आएंगे ना, आएंगे बराबर का। करके देख लो और फिर बताओ मुझे, बराबर है तो बताओ, नहीं है तो बताओ, जल्दी बोलो। हैं बराबर? बराबर हैं? हाँ बिल्कुल बराबर हैं ये, हाँ बराबर है ना भाई। शेखर अवस्थी जी, बच्चा लौट के आना स्कूल से तब देख लेना बाबू, ठीक है? स्कूल से लौट के आना तब देख लेना, क्लास उपलब्ध रहेगी, कहीं जाएगी नहीं। और हमारी कोशिश होगी चेंज कर दिया जाएगा टाइम, ठीक है? कोशिश होगी बदल दिया जाएगा, लेकिन अभी नहीं। चलो हम इसे अगर दो से काटें तो हमें पता है क्या आएगा, ये 0.18 आएगा और ये 1.10 आएगा, मतलब दोनों बराबर हो जाएंगे। इसके आगे चाहे हल करो चाहे नहीं, कोई मतलब नहीं, इसके आगे हल मत करो। क्यों? क्योंकि हमें सिर्फ बराबर दिखाना है बस। हमें ये बराबर मिल गए दशमलव में ही सही चाहे जैसे भी। अब आप लिखोगे स्पष्टीकरण, स्पष्टीकरण फिलहाल हेडिंग नहीं डालोगे, नीचे लिख दोगे अतः। इतना करने के बाद ध्यान दो क्या लिखोगे, जल्दी देखो। इतना कर लेने के बाद आप लिखोगे, क्या लिखोगे, नीचे लिखो। अब हमारे में नीचे जगह नहीं है तो मैं बगल में लिख रहा हूं, ठीक है। अब आप लिखोगे अतः P E upon E Q equal P F upon F R, ये दोनों बराबर है ना, लिखोगे इतना बराबर ये है, ये इतना क्या है, बराबर है, इसलिए, इसलिए ये ई एफ, ई एफ समांतर क्यू आर होगा, बस हो गया, बस खत्म हो गया, यही करना था, ठीक है। कोई डाउट है तो निसंकोच आप कमेंट करके बता सकते हो भाई। मिस्टर अवस्थी आ रहा समझ में ना? देखो कुछ सेकंड का टाइम है आपके सामने, आप इसे लिख लो जल्दी से, उतार लो, नोट कर लो, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है, जल्दी करो। बीपीटी थ्योरम क्या होता है ध्यान से देखो, इसको हिंदी में बोलते हैं बुनियादी समानता परिमेय। अर्थात इसका मतलब क्या हुआ, इसका अगर हम फुल फॉर्म देखें तो होता है बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम, यानी बीपीटी, बीपीटी, ठीक है, इसका फुल फॉर्म है थ्योरम का। अब देखो पहले इसका मतलब समझ लो, एक्चुअली में होता क्या है, हमें सिद्ध क्या करना है। जैसे अगर कोई इस तरह का त्रिभुज दिया गया है, ठीक है, तो उसमें जो भुजा ए ई ए डी है ये और ये बी डी देख रहे हो ना, इन दोनों का अनुपात इसके जो दूसरी अपोजिट साइड है, मतलब इसके सम्मुख भुजा, इसका जो इस तरह से आधा आधा दिया है, यानी ए ई अपान ई सी के बराबर होता है। ये ये एक थ्योरम है, एक प्रमेय है। जैसे इसको ऐसे समझ सकते हैं हम, अगर ये तीन सेंटीमीटर दी गई ए डी और भाई साहब ये बी डी पाँच सेंटीमीटर दी गई है और आपको ए ई दो सेंटीमीटर दी गई है, ये सात सेंटीमीटर दी गई है, तो आप इसे ए डी मीन्स तीन और ये पाँच इक्वल ए ई मीन्स दो और ये सात, इसे आप कुछ इस तरह से प्रदर्शित कर सकते हो इस थ्योरम के अकॉर्डिंग। ठीक है, अक्सर जब हम लोग कैलकुलेशन वो क्वेश्चन करते हैं एक्सरसाइज वाले, तो हमें ऐसे ट्रायंगल में सिचुएशन मिल जाती हैं, तो इनको हम इस तरह से कर देते हैं तो आप लोग कंफ्यूज हो जाते हो कि ये कैसे होता, क्यों होता है। तो भैया बेसिक यानी कि बुनियादी समानता की जो प्रमेय है अनुपात वाली, उसको आज हम प्रूव करेंगे। आपको समझ में आया ये क्या है? पहले इसके बारे में ईमानदारी से समझ लो, वीडियो को कम से कम दस मिनट देखना तभी समझ में आएगा, क्योंकि ये थोड़ा स्टैंडर्ड लेवल का है। देखो कहता है कि मैं हिंदी बताऊंगा, इसका टेंशन मत लेना। If a line is drawn parallel to one side of a triangle to intersects the other two side in distinct point, the other two side are divided in the same ratio, proved it. इसका मतलब ये है कि यदि कोई त्रिभुज ऐसा दिया गया है और उस त्रिभुज में किसी एक भुजा के समांतर कोई दूसरी रेखा खींच दी जाए। मैंने क्या किया, एक त्रिभुज पहले बनाया था जिसका नाम ए बी सी था, हमने बी सी के समांतर इसके पैरेलल एक भुजा, एक रेखा डी ई खींच दिया। उसके बाद क्या कहता है, देखो, one side of a triangle to intersect the other two side in distinct point to the other side are divided in the same ratio. इसका मतलब ये है कि जो ये लाइन आपने खींचा, ये इस भुजा ए बी और ए सी को बीचों बीच में एक निश्चित बिंदु पर क्या करती है, प्रतिच्छेद करती है, कर रही है ना। और अगर ऐसा करती है तो हम इस त्रिभुज के आधे इस पार्ट को जो नीचे है इसको अनुपात में और बराबर करके ये और ये दोनों अनुपात में ऐसे लिख सकते हैं जैसे लिखे हैं। ये इस थ्योरम का मुख्य मतलब है। लेकिन इसको हम कैसे लिख सकते हैं, क्यों लिख सकते हैं, इसको प्रूव हमें करना है। तो क्या करेंगे, आप इन्हें नोट कर लो जल्दी से, स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं इसको लिखता हूँ, चूँकि हमारे पास पेज एक है तो मैं इसको मिटाऊंगा। ठीक है, जल्दी करो, लिख लो, कोई बच्चा क्लास छोड़ के मत जाना, बहुत ही ईमानदारी से समझोगे तो सब समझ में आएगा। बहुत मेहनत से मैं आपके लिए ये कर रहा हूँ। चलो अब देखो, ध्यान दो, हमें कुछ चीज़ें दी गई हैं और कुछ चीज़ें निकालनी हैं, उन्हें हमें ध्यान से देखना है। देखो गिवन दिया है, क्या क्या दिया है ध्यान से समझो, हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मैं बताऊंगा, डोंट वरी।
गिवन ट्रायंगल ए बी सी यानी कि त्रिभुज ए बी सी में देखो क्या क्या दिया है, समझो। इसमें क्या दिया है, भुजा डी ई यानी साइड जो है डी ई, ये क्या है डी ई, भुजा बी सी के समांतर है। भैया जो साइड डी ई है वो बी सी के पैरेलल है, तुमको भी दिख रहा है, देखो ये है ना पैरेलल, ये दिया है। आगे कह रहा है जो कि ए बी को बिंदु डी और ए सी को बिंदु ई पर काटती है। सिंपल सी बात है, ए बी इसको बिंदु डी पर ये काट रही है रेखा ई डी ई वाली, और ए सी को बिंदु ई पर काट रही है, ये दिया है, चित्र में ही दिया है। सीधे क्या करना है, हमें ये प्रूव करना है, यहाँ पे आप लिखोगे इंग्लिश वाले प्रूव दैट, प्रूव दैट क्या, A D upon D B, A D upon D B equal A E upon E C होगा, जो मैंने उधर साइड में भी लिखा है, यही हमें क्या करना, प्रूव करना है। इसे आप लिख लियो तो मैं मिटा दूं, और जल्दी से आप इसको भी नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो, मैं इसको मिटा के फिर नेक्स्ट पेज पे मैं आपको, आ, कंस्ट्रक्शन करवाऊंगा, रचना इसमें भी थोड़ी सी होंगी इस फिगर में, उसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे। जल्दी करो, लिख लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं आपको आगे दिखाता हूँ, ठीक है। जल्दी करो चूँकि जगह थोड़ी सी कम है ना। चलो मैं अच्छा वैसे कंस्ट्रक्शन करवा देता हूँ, ध्यान दो। देखो मैं इसी में करवा दे रहा हूँ कंस्ट्रक्शन, ध्यान दो। रचना में क्या-क्या करेंगे, हमें कुछ चीज़ें इसमें कंस्ट्रक्शन करनी होंगी तभी हम प्रूव कर पाएंगे। लिखो join B E and C D, यहाँ पे लिखो आप कंस्ट्रक्शन में join B E and C D, ठीक है। बी ई और सी डी को हम क्या करेंगे, ज्वाइंट करेंगे, बी ई ये एंड ये सी डी, हम क्या करेंगे इसको ज्वाइन करेंगे। वैसे अगर इसको अलग पेज पेन से कर देते तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहता ना, हाँ रहता ना। एक काम करो, इसको डार्क से कर लो या रेड से कर लो, जिससे आपको कंस्ट्रक्शन अलग समझ में आए कि रचना क्या की हो। मैंने कलर चेंज कर दिया, सो आपको लग रहा होगा जो रेड है वो क्या है, कंस्ट्रक्शन है, रचना है। इतना ही नहीं, अभी इसमें और भी करेंगे हम, क्या करेंगे, एंड ड्रा ई एफ लंबवत ए बी, लिखो यहाँ पे लिखो एंड ड्रा, क्या ड्रा करेंगे, लिखो ई एफ पैरेलल तो हो गया, ये परपेंडिकुलर ए बी, मतलब समझो हम एक लाइन, अ, ड्रा करेंगे, ई एफ उसका नाम होगा और वो ए बी पे परपेंडिकुलर होगी, यानी ये यहाँ पे एफ, ठीक है। अब हमने क्या किया, एक लाइन ड्रा कर लिया जिसका नाम ई एफ है, वो ए बी पर क्या है, परपेंडिकुलर है, लंबवत है, ठीक है। और इसके आगे अभी और इसमें करेंगे एंड, लिखो एंड डी एन D N perpendicular A C. एक लाइन और ड्रा करेंगे जिसका नाम डी एन होगा, वो परपेंडिकुलर होगी ए सी पर। ये ये नंबर तो मैंने खुद से लिखे थे, यहाँ से कोई मतलब है नहीं। हाँ, ए सी, यहाँ पे क्या हो गया, ए सी पे परपेंडिकुलर होगा डी एन, यानी इसका नाम मैं यहाँ एन लिख दे रहा हूँ बाबू, क्या लिख दे रहा हूँ, एन, ठीक है। ये नंबर तो मैंने खुद ही से लिखा था, तीन पाँच सात, ये तो कहीं दिया नहीं था, ये तो मैं तुमको समझाने के लिए लिखा था, चलो ठीक है। ये कंस्ट्रक्शन हो गया, अब आगे कुछ नहीं करना इसमें, लिख लो इतना क्या है, ये रचना के पद हैं। अब हमें क्या करना है, सोल्यूशन करना है इसका। अभी तक तो हमने महत्वपूर्ण कुछ एक्टिविटी किया, अब हम इसका सोल्यूशन देखेंगे, स्टार्ट होता है। जल्दी नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो। अब मैं सोल्यूशन देखूंगा एक नए पेज से, बहुत जल्दी करो फटाफट, फास्ट हो गया ना। चलो वीडियो छोड़ के मत जाना बच्चा, पूरा देखोगे तभी समझ में आएगा, बीच में कुछ नहीं पल्ले पड़ेगा। अब देखो सोल्यूशन में क्या करेंगे, ध्यान दो। आ, इसमें हमारे बहुत सारे ट्रायंगल बने आपको दिख रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, ध्यान दो। आ, त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल, क्योंकि हमें क्या करना है, हमें इनको प्रूव करना है कि A D upon D B जो है वो ए ई अपान ई सी के बराबर होता है। तो पहले हम इनका एरिया निकालेंगे, क्षेत्रफल निकालेंगे, तब हमें इनकी जो मुख्य प्रॉपर्टी है वो मिल जाएगी, जिससे हमें इनको प्रूव कर पाएंगे। अब देखो क्या करोगे, फिर लिखो त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल मीन्स जानते हो बच्चा, एरिया, ठीक है, अपान, जैसे वो हो रहा था ना बटे में, वैसे ये भी होगा। लिखो त्रिभुज बी डी ई का क्षेत्रफल। अब ध्यान से समझो, ए डी ई का क्षेत्रफल यानी ए ए डी ई, इस ट्रायंगल का जो एरिया होगा क्या होगा, हमें पता है, क्या पता है, हमें ये पता है कि एक बटा दो आधार गुणे ऊंचाई ये सूत्र होता है, का बच्चा ही तो होता है ना, एक बटा दो आधार गुणे ऊंचाई, ये क्या होता है, फार्मूला होता है। अब देखते जाओ ध्यान से, हम क्या करेंगे, एक बटा दो आधार, देखो अगर हम ये ट्रायंगल लेंगे ए डी ई, तो हम सबसे पहले ए डी बोल रहे हैं ना, ये हमारा क्या है, आधार है, बेस है, ठीक है, ये क्या है, बेस है। अगर इसकी ऊंचाई की बात करें तो जो इससे सीधा गई है, सीधा कौन सी गई है बताओ भाई, सिंपल सी बात है, ये आधार ए डी है, ऊंचाई क्या है, ई एफ है, क्या है ये, ई एफ है या एफ ई है, जो भी समझो, ठीक है। तो आधार क्या है, ए डी है, ऊंचाई क्या बच्चा, ई एफ है, ठीक है। ये हो गया एक बटा दो आधार गुणे ऊंचाई। इसी तरह से हम दूसरे में लेंगे बी डी ई में। अब देखो बी डी ई, चूँकि हम एक त्रिभुज ये ले रहे हैं, एक ये ले रहे हैं, बी डी ई, इधर वाला इसको छोड़ दे रहे हैं, ये ले रहे हैं बस, ठीक है। तो बी डी ई का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा बच्चा, इसमें भी वही हो जाएगा आधार गुणे ऊंचाई, तो बी डी ई में क्या हो जाएगा भैया, ये बी डी या डी बी जो भी समझो, लिखो एक बटा दो, और ये भी वही हो जाएगा डी बी। और ये अगर ऊंचाई की बात करोगे बाबू तो ऊंचाई क्या होगा, इसमें भी ई एफ होगा ना, ऊंचाई क्या होगा, ई एफ होगा। अब तुम कहोगे ई एफ का है होगा, अरे यार त्रिभुज ले रहे हो बी डी ई तो ऊंचाई ई एफ कैसे हो जाएगा, ये तो बड़ा अत्याचार कर रहे हो, ऐसा कहोगे ना। लेकिन आप ये चीज़ समझो, अगर मैं आपको एक ट्रायंगल दिखाऊं, ध्यान देना बहुत छोटा सा ट्रायंगल है, यहीं पे मैं कहीं रखा हूँ उसको, आ, वैसे वो इसके आकार का तो नहीं है लेकिन हाँ फिर भी आप समझ जाओगे चीज़ों को। देखो आ, जैसे मैं अगर ऐसे मान लूँ, ये तो मेरा छोटा है इस चित्र से, ऐसे ट्रायंगल इस रूप का है ना, तो इस तरह से आपका क्या है आधार, कौन सा बच्चा, आधार तो तुमने इसको लिया, इसको अगर मैं इसको ऐसे ना रखूं आधार, मैं ऐसे कर दूं, एक बार फिर समझो, मैं आधार को ऐसे ना रखूं, ऐसे मैं ऐसे कर दूं तो तुम क्या बनाओगे पता है, ये ऐसे कर दूंगा तो ऐसे खड़ा हो जाएगा ना ये, अगर मैं यहाँ पे रखूँगा तो क्या जाएगा ये, वैसे भी हमारा जो त्रिभुज है कागज़ का छोटा है, तो इसका जो ऊंचाई है सीधा यहाँ खड़ा होके आ जाएगा। देखना अगर ये पूरा बड़ा होता इस ट्रायंगल के बराबर तो यहीं आ जाता, ठीक है। तो इस कारण से ऊंचाई ई एफ ली जाएगी, याद रखना, कंफ्यूज मत होना बिल्कुल, अगर कंफ्यूजन है तो कमेंट करके बताना, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा भाई, ई एफ, ठीक है, इतना क्लियर है। अब यहाँ से देखो हमें क्या मिलेगा, ये one upon two one upon two cancel हो जाएगा, ई एफ से ई एफ कैंसिल हो जाएगा बाबू। फाइनल में आपको मिलेगा ए डी, ऊपर ए डी मिलेगा, नीचे डी बी मिलेगा। ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट हो जाएगा, समीकरण नंबर एक। लिख लो, जल्दी करो, फट से, देर मत करो। उसके बाद फिर हम आगे चलते हैं अगला नेक्स्ट ट्रायंगल में और फिर आगे बात करते हैं। बहुत जल्दी करो, बहुत फास्ट, सुपर फास्ट लिखो। आगे बढ़ें, क्लास छोड़ के मत जाना। अगर समझना सीखना है तो बच्चा, अगर एग्जाम में कुछ नंबर पाने हैं तो बिल्कुल मत छोड़ना, नहीं तुमको कभी समझ में नहीं आएगा ज़िंदगी में, याद रखना। इसलिए मेहनत करना सीख लो, ठीक है। कमेंट करो, मैं नहीं आ रहा तो मैं बताऊंगा, आप कमेंट करो, खूब कमेंट करो, मैं बताऊंगा, फिर से बताऊंगा, लेकिन क्लास मत छोड़ना कि मैं भाग जाऊँ, नहीं, पूरा वीडियो देखना, बस पाँच मिनट और। अगला स्टेप स्टार्ट होता है यहाँ से। देखो अब हमने क्या क्या कर लिया, ए डी ई एंड दूसरा ट्रायंगल हमने लिया था बी डी ई, यानी ऊपर का ये इतना मैंने पूरा हल कर लिया, नीचे का हमने इतना हल कर लिया, अभी ये नीचे वाला बचा है इतना ना, या फिर ऐसे बोले मैंने इसको अगर कर लिया तो ये इधर वाला बचा है, तो हम अभी इसको हल करेंगे। तो किसमें किसमें देखेंगे, ए डी ई में, यानी ऊपर वाला जो है ए डी ई वो तो रहेगा ही, और नीचे वाला क्या करेंगे इसके साथ में जोड़ेंगे, उसका नाम क्या रहेगा पता है, सी ई डी, ठीक है, सी ई डी, ठीक है। तो ए डी ई एंड यहाँ पे क्या लिखोगे, फट से लिखो सी डी ई, ठीक है, चलो लिखो जल्दी लिखो, सी ई डी, ठीक है, इसका क्षेत्रफल, बस यही चेंजिंग करनी है बच्चा। तो जैसे वहाँ पे लिखे थे वैसे फार्मूला लिख दो, एक बटा दो आधार गुणा ऊंचाई, इसमें भी वही हो जाएगा, एक बटा दो आधार गुणा ऊंचाई। भाई फार्मूला तो वही रहेगा, कुछ अलग तो होगा नहीं। चलो रख दो एक बटा दो। एक ट्रिक जान लो, जैसे अभी करे थे वैसे ही मैं आपको एक ट्रिक बता दूं। एक बटा दो हमें सिद्ध क्या करना बच्चा, उधर साइड में क्या सिद्ध करना, ए ही सिद्ध करना ना बाबू। तो जो सिद्ध करना है उसको लिखो तुम, क्या है ए ही ना भाई, सिंपल सी बात है, आधार उधर साइड लोगे तो ए ही हो ही जाएगा, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। अगर हम ए डी ई ले रहे हैं, एक बार हमने इसको आधार लिया था, एक बार इसको आधार लेंगे ना तभी तो ये बनेगा, ठीक है। तो इसको क्या मानोगे, ए ई को बेस मानोगे आप। नहीं समझ में आ रहा क्या भाई पंकज, क्या दिक्कत हो रही? ईमानदारी से समझो, कमेंट करो, नहीं आ रहा खूब कमेंट करो, मैं बताऊंगा। देखो तो ए ई क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा। फिर साथ में क्या है, जो लंब आपने खींचा था उसको लिख दो। लंब हमने क्या खींचा था, डी एन खींचा था, ये हो गया डी एन, हो गया बस काम खत्म। दूसरा में एक बटा दो, हमें और क्या सिद्ध करना बाबू, नीचे क्या है, ई सी है ना, नीचे क्या है, ई सी है ना, तो ये ई सी और गुणा फिर से क्या वही डी एन जो मैंने लंब खींचा था। यहाँ पे आपका बच्चा कट जाएगा, ये एक बटा दो एक बटा दो कट जाएगा। फाइनल में ए ई का बचेगा, ए ई अपान ई सी बचेगा। ये इक्वेशन नंबर सेकंड हो गया। देखो मैंने अभी एक इक्वेशन निकाला था, एक ये आ गया, दो इक्वेशन हो गए। इक्वेशन याद रखना, भूलना मत, अभी इनका काम लगेगा, ठीक है। जल्दी करो, फटाफट करो, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। मैं बार बार बोल रहा हूँ, फिर से बोल रहा हूँ, क्लास को पूरा देखना, पूरा देख लेना, फिर मुझे बताना कि नहीं समझ में आया। जब तक पूरा नहीं देखोगे तब तक समझ में नहीं आएगा। चलो आगे चलें, चलो गुड गुड गुड। लाइक करो यार, जो बच्चे अभी तक इसे यूट्यूब पे डेमो देख रहे हैं या फेसबुक पे, वो लाइक करें, देर ना करें, तुरंत लाइक करें। इतना आप लिख लो तो मैं अगले सोल्यूशन करता हूँ नेक्स्ट पेज में, आगे चलता हूँ, जल्दी करो। हो गया ना, सभी बच्चे लिख लिए, इसको मैं मिटा रहा हूँ। अब यहाँ पर एक बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्ट आपको देखना है, वो क्या है, ध्यान से देखो, बहुत ही ध्यान से समझो। जो लाइन लिखी पहले पढ़ लो। चूंकि बी डी ई और सी डी ई दो समान आधार डी ई और समान समांतर लाइन डी ई और बी सी के पर बना हुआ दोनों त्रिभुज है, अतः दोनों के जो क्षेत्रफल होंगे, एरिया होंगे, इक्वल होंगे। अब समझो B D E, B D E यानी ये त्रिभुज, मैं जहां हाथ रखा हूं फिर से देखो, बी डी ई ये त्रिभुज और दूसरा कह रहा C D E, C D E, C D E यानी ये त्रिभुज और ये त्रिभुज, कह रहा है कि दो समान आधार। भाई सिंपल सी बात है, समान आधार है। आ, समान आधार क्यों है? क्योंकि ये त्रिभुज अगर हम लेंगे या ये त्रिभुज लेंगे, इसमें तुम देख रहे हो क्या आधार समान हो रहा है कि नहीं, दोनों में समान है ना। और दूसरी बात, ये डी ई और बी सी दोनों समांतर लाइन है, उनके बीच में भी बना है। अगर ऐसी कोई कंडीशन होती है आ, कि समान आधार डी ई और समान समांतर लाइन जो है वो डी ई और बी सी के बीच बन रहा है, इस तरह का अगर कहीं ट्रायंगल बनता है तो उनके क्षेत्रफल बराबर होते हैं। इनको मैं यहाँ बना दूँ आर्टिफिशियल तरीके से, ऐसे समझ लो बच्चा, अगर इनके बीच में कोई त्रिभुज बनता है, जैसे ये बन गया एक ठी और एक ठी ये बन गया, तो तुम्हारा जो ये त्रिभुज बनेगा बेटा, ये जो बनेगा, और इधर साइड में अगर मैं तुमको एक्सप्लेन करके दिखाऊं, ये ट्रायंगल जो बनेगा, इनके दोनों के क्षेत्रफल क्या होंगे आपस में, बराबर होंगे कि नहीं? बोलो बराबर होंगे ना। यानी ये, ये और ये समझो बराबर होंगे ना, तो इस कारण से क्या होंगे, ये हम दोनों को बराबर लिख सकते हैं। अब आपको समझ में आ गया ना। देखो इस तरह से मैंने क्या किया, इन दोनों त्रिभुजों के क्षेत्रफल को आपस में बराबर कर दिया। बी डी ई का जो क्षेत्रफल होगा वो दूसरे ट्रायंगल सी ई डी के क्षेत्रफल के बराबर होगा। इक्वेशन नंबर तीन हो गया। हमें जो सिद्ध करना हम उसके करीब आ गए, उत्तर आ गया। देखो कैसे, अब लिखेंगे क्या, समीकरण दो से, समीकरण दो से, समीकरण दो अभी अभी मैंने बनाया था, आप लोगों ने लिखा था, वीडियो बैक करके फिर से देख लो क्या बनाया था। लिखो एरिया ऑफ ए डी ई लिखा था ना, मतलब हिंदी में मैं लिख दूँ तो आप लिखो त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल, अभी यही तो आया था ना इक्वेशन सेकंड, या फिर एरिया ऑफ ए डी ई लिखा था, ऐसे तो लिखा था ना। फिर लिखोगे त्रिभुज सी ई डी का क्षेत्रफल, ठीक है, ये तुम क्या करोगे, ऐसे लिख लोगे, ठीक है। अब क्या होगा भैया, इसका जो क्षेत्रफल अभी आया था, अभी अभी हमने फाइंड किया था, आपने देखा होगा, सिंप्लीफाई किया था मैंने सूत्र उत्र रख के, तो ए ई अपान सी ई आया था, यही आया था ना, यही आया था। देखो ए डी ई और सी ई डी का ये क्षेत्रफल है, दोनों आ गया ना। लेकिन यहाँ अगर तुम देखो तो तुमको क्या दिख रहा है, देखो बी डी ई का जो क्षेत्रफल है सी ई डी के बराबर है, यानी हम ये कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, अब इसमें एक और अलग कॉन्सेप्ट देखो, समझो यहाँ से कैसे। देखो समीकरण दो से ये इतना आ गया, ठीक है, ये ठीक है, लेकिन समीकरण तीन से हमने एक इसका सोल्यूशन निकाला है, वो क्या है, इसका कंक्लूजन देखो मैंने निकाल लिया है कि जो एरिया ऑफ बी डी ई है, यानी कि जो बी डी ई का क्षेत्रफल होगा इस त्रिभुज का बी डी ई, इसका क्षेत्रफल जो होगा सी ई डी के बराबर होगा। किसके बराबर, सी ई डी के, मतलब इसके बराबर होगा। तो बच्चा अगर इसके बराबर होगा तो हम सी ई डी की जगह पर ये बी डी ई तो लिख सकते हैं ना, चूंकि ये बराबर है ना, यहाँ से लिख सकते हैं ना, इसमें कोई मुसीबत नहीं है। तो ऊपर तो कुछ बदलेगा नहीं, ऊपर ऐसे रहेगा त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल, नीचे क्या लिखोगे भाई साहब, नीचे आप सी ई डी की जगह पे बी डी ई लिख दोगे, चूंकि दोनों बराबर हैं। तो आप लिखोगे त्रिभुज बी डी ए का सॉरी बी डी ए नहीं बी डी ई, ठीक है, बी डी ई का क्षेत्रफल। अब तुम समझने की कोशिश करो, समझने की कोशिश करो। ए डी ई, इससे अभी क्या कंक्लूजन हम लोगों ने निकाला था, क्या निकाला था, ए ई निकाला था ना, ए ई निकाला था ना बच्चा। ए ई अपान क्या हो जाएगा फिर, ई सी हो जाएगा, दोनों बराबर भी तो हो गए ना यार। तो ये क्या हो जाएगा, ए ई अपान ई सी, है ना। ये इक्वेशन नंबर फोर निकाल लिया आपने, हो गया प्रूफ। क्या प्रूव हो गया, उत्तर आ गया, ए ई अपान ई सी आ गया ना। और इक्वेशन नंबर फर्स्ट से हमने क्या निकाला था, आपने देखा होगा समीकरण नंबर एक से पहले ना, देखो उसको पलट के क्या निकाला था, चलो जल्दी करो। देखो आपको समझने के लिए मैंने इक्वेशन नंबर फर्स्ट एक बार फिर से आपके सामने ला दिया, देखो ध्यान दो। पहला अभी अभी मैंने इसको सिद्ध किया था, इसमें बीच में एक सूत्र भी लगाया था कि जो ए डी ई था और बी डी ई था वो ए डी और बी डी के बराबर था ना बच्चा। और यही सेम टू सेम नीचे आके फिर से सिद्ध हो रहा है कि ए डी ई और बी डी ई जो है वो ए ई और ई सी के बराबर है। क्या देख रहे हो, चौथा समीकरण में ये देख रहे हो, पहला में ये देख रहे हो, जबकि ये चीज़ दोनों में इक्वल है, है ना समान, यानी आपने सिद्ध कर दिया कि दोनों बराबर है ना। अब नीचे आप लिख सकते हो, हमारे में जगह नहीं इसलिए मैं यहाँ पीछे लिख दूंगा, आप वहाँ लिख सकते हो अतः सिद्ध हुआ, क्या सिद्ध हुआ कि ए डी अपान ये डी बी, या इसे बी डी लिख लो, ठीक है, सीधा सीधा रहेगा। क्या लिखोगे, D B equal A E upon E C, ठीक है। ये क्या हो गया, प्रूव हो गया बच्चा, लिख लो अतः सिद्ध हुआ, हैंस प्रूव्ड। ये इसको आकृति 6.20 में कह रहा कि डी ई ओ क्यू के समांतर है। 6.20 आकृति का मतलब ये फिगर, आपके बुक में क्वेश्चन दिया ऐसे इसलिए मैंने ऐसे लिख दिया, ठीक है। इस फिगर में कह रहा है कि जो भुजा डी ई है वो ओ क्यू के पैरेलल है। डी ई कहाँ है भाई, ये डी यहाँ बीच में है, जहाँ पे ये दोनों जाके मिलती हैं, यहाँ पे डी है और ये ई है। कह रहा है ये डी ई जो है ये ओ क्यू के समांतर है, पैरेलल है, आप समझ रहे हो ना। और आगे डी ई जो है वो ओ आर के भी समांतर है, सॉरी ये डी ई नहीं होगा, इधर वाला है, ये डी एफ है, ठीक है, इधर वाला डी एफ जो है ओ आर के समांतर है। अगर हम डी ई लेंगे तो ये ओ आर के समांतर तो है नहीं, ये तो इधर को जा रहा है, ये इधर को आ रही है, समांतर कहाँ है, ये डी एफ है, ठीक है। अरे आपने बी, वो <coughs> बी पी टी थ्योरम पढ़ा है, अरे जिसे बोलते हैं, क्या बोलते हैं उसे, आ, बुनियादी समानता प्रमेय, ऐसे कुछ होता है ना। देखो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप सभी बीपीटी थ्योरम जरूर देख लेना, तभी ये आएगा समझ में, नहीं तो समझ नहीं पाओगे। बीपीटी थ्योरम pvrstudy लिख के यूट्यूब पे भी सर्च कर सकते हो आप, ठीक है। चलो नहीं नंबर दिया उस पर संपर्क करना मिल जाएगा। तो भैया ये क्वेश्चन में दिया है कि ये भुजा डी ई ओ क्यू के समांतर है, डी एफ मतलब ये दोनों, ये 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 भुजा जो है इसके समांतर है। तो कह रहा सिद्ध करो, फिर दर्शाइए का मतलब होता है सिद्ध कीजिए या प्रूव कीजिए। क्या प्रूव करना है कि ई एफ जो है वो ओ आर के समांतर है, मतलब भाई ये रेखा ई एफ ये ओ आर के क्या है, पैरेलल है, इसको प्रूव करना है। तो कोई चीज़ प्रूव करने के लिए हम सबसे पहले लिखते हैं जो हमें दिया है, क्या लिखेंगे, दिया है, और जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं वो लिखेंगे गिवन। हाँ गिवन लिखो या दिया है, मतलब एक ही हुआ। चलो जो जो दिया लिख लो। डी ई, हमें ये दिया है कि डी ई पैरेलल है ओ क्यू के। इतना ही नहीं, हमें ये भी दिया है कि डी एफ पैरेलल है किसके, ओ आर के। ठीक है, ये हमें क्या है दिया है। देखो हमने जब बीपीटी थ्योरम पढ़ा था, इसको इधर हम साइड कर दें, बीपीटी थ्योरम में थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं कुछ मिनट, चूंकि वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बिना उसके तुम इसको कर नहीं पाओगे। बीपीटी थ्योरम कहती है कि यदि कोई ऐसे त्रिभुज बना है और किसी एक भुजा को आधार मान के, ये मान लो मैंने इस भुजा को आधार मान लिया, इसका नाम बीसी है, ठीक है, और इसी के समांतर कोई एक रेखा इस त्रिभुज में खींच दी जाए। हाँ, ये बीपीटी थ्योरम बता रहा हूँ, ध्यान समझ लो, बाकी डिटेल में जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस पर जाके आप बीपीटी थ्योरम पढ़ो, पंद्रह मिनट का वीडियो है। इस बीसी को हमने बेस मान लिया और इसी के समांतर एक रेखा इसमें त्रिभुज में ऐसे खींच दिया, ठीक है, और हमने मान लिया कि इसका नाम है डी ई और ये त्रिभुज हमारा था ए बी सी। तो बीपीटी की थ्योरम कहती है, शॉर्टकट में समझ लो कि बच्चा ये जो ए डी है, ए डी मतलब ये भुजा ए डी अपान डी बी, ये डी बी ये बराबर होता है किसके, ए ई अपान सी ई या ई सी के, ठीक है, ए ई अपान ये ई सी के क्या होता, बराबर होता है। यही कहती है क्या बीपीटी के थ्योरम, यही कहती है, आ, मतलब वही बेसिक आ, क्या बोलते हैं इसको, मैं देख लेता हूँ, मुझे हिंदी नहीं समझ में आ रहा है। आधारभूत समानुपातिका प्रमेय बोलते हैं। क्या बोलते हैं, आधारभूत समानुपातिका प्रमेय यही होती है जो मैंने यहाँ पे बताया कि अगर कोई त्रिभुज है उसमें से कोई भुजा को बेस मान लो, उसके समांतर कोई एक रेखा अगर त्रिभुज में खींच दो तो जो त्रिभुज बनता है ये कटा हुआ, उसकी ये भुजा A D upon D B बराबर होती है ए ई अपान ई सी के। यही है बीपीटी थ्योरम। तो हमें कुल मिला के इसमें बीपीटी थ्योरम ही दिखाना है ना, यही दिखाना है ना, करा कि दिखाओ कि डी एफ समांतर है क्यू आर के, दिखाना है। मतलब कुल मिला करके हमें ये समांतर दी गए हैं, हमें उल्टा जो है विलोम सिद्ध करना बीपीटी थ्योरम का। तो चलो कर लेते हैं। उसके लिए हम क्या करेंगे पता है आपको, देखो स्टेप बाय स्टेप देखना, कोई बच्चा क्लास छोड़ के नहीं जाएगा यार, ठीक है। अगर स्टेप बाय स्टेप देखोगे सब समझ में आएगा। और अगर आप चैनल पे नए नए आए हो तो सब्सक्राइब जरूर करिए और बेल आइकन ऑन करिए, वीडियो को लाइक करिए, ठीक है। चलो देखो आगे देखो, हमें इसको सिद्ध करना है। त्रिभुज के दो पार्ट हैं, इनके दो गैंग हैं, एक तो इधर है ये पी ओ क्यू, ठीक है। अब अगर हम इसको थोड़ा अलग कर लें तो ये त्रिभुज कुछ ऐसे दिखेगा। आ, तुम यहाँ देखने की कोशिश करना भाई, इधर साइड दिख रहा है तो मैं साइड में बना देता हूँ, चूंकि यहाँ पे जगह थोड़ी सी कम पड़ेगी तो मैं साइड में बनाऊंगा।
आगे देखिए, मैंने आपकी सहूलियत के लिए थोड़ा टाइम बचाने के लिए मैंने उधर फिगर बना दिया है जो मैं बताना चाहता था। समझो, हम आपको ये बता रहे थे कि ये ट्राइंगल दो पार्ट में बटा है, एक तो पी ओ क्यू, ये त्रिभुज पी ओ क्यू मैंने इसको उधर बना दिया, वहाँ देखो पी ओ क्यू बनाया हूँ ना, ये देखो पी ओ क्यू, मतलब मैंने इस त्रिभुज से इतना काट के निकाल लिया, ठीक है। अब समझो, अगर हम इस त्रिभुज को थोड़ा सीधा कर दें, जो वहाँ पे देख रहे हो थोड़ा ऐसे वो पिचक गया ना, अगर हम सीधा कर दें बच्चा तो तुमको ऐसे मिलेगा ये, बोलो मिलेगा कि नहीं? ये ऐसे नहीं, ऐसे नहीं मिलेगा, गड़बड़ हो गया ना। पूरा जो बीच वाली रेखा है वो क्या है? अरे यार वो पैरेलल है भाई, ऐसे है, है ना, जिसका नाम है डी ई, नीचे है ये क्यू, ये ओ और ये पी। बोलो मिलेगा कि नहीं? अगर मैं उसको थोड़ा सीधा कर दूं जो ऐसे पिचका है तो ऐसे मिलेगा ना। और अभी अभी मैंने यही आपको बताया था कि ये बीपीटी थ्योरम है, बताया था ना, बताया था ना भाई, अभी अभी बताया था ना जस्ट। तो उसके अकॉर्डिंग क्या है कि P E upon E Q हो जाएगा और P D upon D O हो जाएगा। तो चलो फटाफट हम कर लेते हैं। ऊपर क्या लिखेंगे, अब हमारा सोल्यूशन स्टार्ट होता है। लिखो, क्या लिखोगे? अ, सभी बच्चे हमारे साथ में लिखेंगे, कोई लापरवाही नहीं करना, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। ये बहुत आसान नहीं है, सबसे टफ चैप्टर है ये क्लास 10th का। अब हम लिखेंगे पी ओ क्यू में त्रिभुज, लिखो आप सभी, जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं वो लिखेंगे in triangle P O Q, Hindi medium वाले लिखेंगे त्रिभुज पी ओ क्यू में। देखो त्रिभुज पी ओ क्यू में क्या क्या है पहले ये देखो भैया। त्रिभुज पी ओ क्यू में सबसे पहली बात है कि हम देख रहे हैं ई डी समांतर है क्यू ओ के, चाहे तो इसको लिख लो। आ, वैसे तो ई डी समांतर जो है या फिर डी ई समांतर है ओ क्यू की, ये तो मैंने ऊपर ही लिखा है, सबसे ऊपर लिखा है ना वो चीज़, तो जाने दो। लिखो, हम डायरेक्ट कर देंगे P E upon E Q, लिखो P E upon E Q equal, समझ में आ रहा ना, अभी अभी मैंने बीपीटी थ्योरम पढ़ाया था उसी के अकॉर्डिंग, ठीक है। वैसे इधर वाला हो जाएगा P D upon D O हो जाएगा, क्या हो जाएगा, P D upon D O हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा ना। हाँ, तो ये आप कर ले जाओगे, ठीक है। उसके बाद अगर इसमें कोई डाउट है तो आप निसंकोच बता दो। हाँ राज देखो किसका फ़ोन आ रहा है, उसी का है क्या, क्या पूछने के लिए करी, देखो बोलो, जाओ उधर बोलो। तो ये समझ गए ना आप लोग। देखो अब क्या होगा, ये P D upon D O क्या हो जाएगा, P D upon D O, ठीक है, इतना हो गया। ये हो गया आपका उस थ्योरम के अकॉर्डिंग, ठीक है।
अब देखो क्या करोगे भैया, ये हो गया ना बराबर हो गया। ये क्यों हो गया भाई, रीजन भी तो लिखोगे ना आप, कोष्टक में लिखोगे बीपीटी थ्योरम से, ये समीकरण एक बन गया। यहाँ रीजन लिख दो नीचे बाई बीपीटी थ्योरम, नहीं तो हिंदी मीडियम वाले लिख लें, हिंदी मीडियम वाले का लिखेंगे आधारभूत समानुपातिका, समानुपातिका प्रमेय से, ठीक है। ये समीकरण एक बन गया आधारभूत समानुपातिका प्रमेय से। एक स्टेप हमारा पूरा हो गया। अब बहुत ही प्यार से समझना, बहुत ही सीरियसली। इसके दो पार्ट थे पी ओ क्यू, मैंने पूरा कर लिया। अब इधर साइड चलेंगे, अभी तो हम लेफ्ट साइड थे, इधर पी ओ आर बन रहा है ना, वैसे ही त्रिभुज इधर भी बनेगा एक पार्ट। देखो जैसे मैंने इधर बनाया था, ये रेखा बीच वाली में हम अवॉइड कर देंगे, अभी अभी इसको अवॉइड कर देंगे, सिर्फ ट्रायंगल देखेंगे बस। हाँ, तो वैसे उधर साइड का बनाओगे तो कुछ अलग तरह से दृश्य बनेगा। देखो मैं चित्र बना देता हूँ साइड में उसी जगह पे। अब देखिए सेकंड ट्रायंगल में हम लोग चलेंगे। जो बच्चे इसको नहीं लिखे थे वीडियो को थोड़ा सा बैक करें, उनको फिर दिख जाएगा, टेंशन नहीं लेंगे कि हम मिटा दिए हैं, वीडियो पीछे आगे होता है ना, है ना, थोड़ा सा बैक कर लो तीस सेकेंड, फिर से दिख जाएगा, लिख लो। चलो देखो अब ये पी ओ आर में देखो पी ओ आर बनाएंगे तो उधर को टेढ़ा हो जाएगा। अभी मैंने ट्रायंगल बनाया था, अगर उसको तुम ध्यान से देखो बैक करके तो वो इधर को टेढ़ा था, क्योंकि मैंने पी ओ क्यू बनाया था अभी तक ना। तो इसमें क्या करोगे भाई, इसको सीधा करोगे तो ये भी वैसे बनेगा, तो इसमें भी वही प्रमेय लगाओगे बीपीटी थ्योरम वाली, तो ये हो जाएगा पी ई अपान ई ओ, ठीक है, पी ई अपान ई ओ। देखो चाहे तो इसको आ, लेकिन यार ई ओ कहाँ से हो गया भाई, इधर अच्छा क्यू था, इधर ओ था ना, हाँ ठीक है ठीक है, गुड है। तो इसको ऐसे कर लोगे। उसके बाद देखो इसमें एक चीज़ और भी होगा, मुझे कुछ गड़बड़ लग रहा है, वो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, ध्यान से देखो। देखो एक्चुअली इसमें थोड़ा मिस्टेक हुआ, सॉरी उसके लिए। पता है क्या है, मैंने नामकरण में गड़बड़ कर दिया इधर। देखो गलती कहाँ हुआ है, ये हम इधर वाला त्रिभुज ले रहे हैं ना भाई, तो ये पी डी है ना, यहाँ पर डी एफ है ना, और हमने ई एफ लिख दिया था, यहाँ पे डी है ना, इधर वाले के लिए ई है, लेकिन इधर वाले के लिए क्या है, ये डी एफ है ना, इधर वाले के लिए डी ई है, इधर डी ई है लेकिन इधर डी एफ है, तो वो नाम जो है ई एफ वाला ना, वो डी एफ रहेगा, ठीक है, तब अलग होगा ना, नहीं तो एक बन जा रहा है ये डी एफ। अब आपको कंफ्यूजन ना हो इसलिए इस ट्रायंगल को मैंने सीधा करके यहाँ बना दिया है आपको समझाने के लिए। तो ये डी एफ ऐसे हो जाएगा, बोलो ऐसे हो जाएगा ना। और जो मैंने आपको आधारभूत का परिमेय बताया था, ये P D upon D O यही होगा ना, या इधर से अगर हम गिनेंगे तो पी एफ अपान ये एफ आर है ना भाई, यही होगा ना, ये बराबर होगा P D upon D O के, P D upon D O के बराबर होगा। बस यही तो करना था, हम्म यही करना था ना। तो यही चीज़ हम क्या करेंगे, ऊपर लिख देंगे जहाँ पे मैंने वहाँ पे लिखा है। चलो ये तो समझाने के लिए मैं नीचे आपके लिए ट्रायंगल फिर से इसको सीधा करके बनाया था, बाकी वो मेन ट्रायंगल वही है। <clears throat> वो आपको बनाना नहीं एग्जाम में, मैं आपको समझाने के लिए बनाया हूँ, तुमको सिर्फ इसी को देख के लगा देना है, नहीं समझ में आता उसको रफ में बना लेना, लेकिन उसको वहाँ नहीं बनाना कॉपी में, ठीक है।
तो ये हो जाएगा क्या, पी एफ इधर से हम लेंगे, ठीक है, ये पूरा मिटा दो, उधर साइड से लेंगे या इधर से लेंगे, मतलब तो वही हुआ, ठीक है। तो चाहे इसको इधर से लिखो या उधर से लिखो, उधर से लिखेंगे तो हमारा फ़ायदा है, फ़ायदा क्या है वो मैं बताऊंगा। देखो एफ आर इक्वल ये P D upon D O. फ़ायदा ये है कि जो अभी क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आया था, पहला समीकरण, अभी उसको आप बैक करके देखो, ये समीकरण दो बन गया, तो उसमें भी बच्चा ये P D upon D O आया था, आया था ना। मैं समीकरण नंबर एक यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँगा, आप लोग देखो फिर से। समीकरण एक हमारा आया था, अभी अभी मैंने मिटा दिया, P E upon E Q बराबर ये आया था P D upon D O. बोलो आया था ना, आया था ना। तो तुम लोग ये समीकरण फिर से नहीं लिखोगे, उतना ही लिखने के बाद आगे लिखोगे, ये तो मैं आपको दिखाने के लिए लिखा रहा हूँ, ठीक है। अब नीचे आप लिखोगे समीकरण एक व दो से। देखो भैया समीकरण एक व दो को अगर आप कंपेयर करोगे, बराबर करोगे, तो इनका दाहिना पद दोनों में बराबर है, ये बराबर है ना। और तुम हाई स्कूल में पहुंच गए हो तो इतना जानते भी हो, अगर दाहिना पद बराबर है तो बायां पद भी आपस में बराबर होगा। तो इसे हम लिख सकते हैं क्या, पहला समीकरण ये है, तो हम पहला समीकरण का जो भी है उसको पहले लिखेंगे। तो P E upon E Q लिखो, P E upon E Q ये बराबर होगा P F upon F R के या फिर आर एफ के। और अगर देखो तो हमें सर्वांगसम क्या करना है भैया, बन गया काम। आपने बीपीटी थ्योरम पढ़ा था ना, आधारभूतिका प्रमेय, वो क्या कहता है कि अगर कोई त्रिभुज ऐसे बना है उसमें किसी भुजा को बेस मान के कोई ऐसे रेखा समांतर खींच देते हो तो ये भुजा जो है, अभी भी मैंने दिखाया था स्टार्टिंग में ना, P E upon E Q बराबर P F upon F R होता है। कब होता है? जब किसी त्रिभुज में किसी भुजा के समांतर कोई रेखा खींची जाए तब हो। इसका मतलब अगर ये सिद्ध हो जाता है तो आप लिख सकते हो क्या, नीचे लिख सकते हो अतः ई एफ, भैया अगर ई एफ समांतर होगा क्यू आर के तभी तो ये संभव है, नहीं तो ये संभव ही नहीं बनना है ना। लिख दो, ये हो गया। हाँ हाँ, अब यहाँ नीचे लिख दो, क्योंकि उपरोक्त स्थिति बीपीटी प्रमेय की है। यहाँ चाहे स्पष्टीकरण लिख दो या ना लिखो, वो समझने वाले समझ जाएंगे। उपरोक्त स्थिति बीपीटी, ये बीपीटी लिखना थोड़ा आसान होता है, वैसे लिखोगे आ, क्या बोलते हैं, आधारभूतिका, आधारभूत समानुपातिकी प्रमेय का बहुत बड़ा हो जाता है ना, तो बीपीटी थ्योरम लिख दोगे अच्छा रहेगा। बीपीटी प्रमेय की है, बस हो गया, हेंस प्रूव्ड लिख दो इति सिद्धम। इसको तुम लोग लास्ट में क्या करोगे एग्जाम में, ऐसे ऐसे गोला करके ब्लैक पेन से घेर देना, लिख देना अतः सिद्ध हुआ, तो बहुत ही बेहतर रिस्पॉन्स मिलेगा आपको। हम्म तो फिर और छठवां क्वेश्चन ध्यान से देखना, एंड तक देखना। कह रहा कि आकृति 6.2 में, ऐसा आपकी बुक में क्वेश्चन दिया है इसलिए मैंने लिखा है, ये आपकी आकृति है 6.2, जो भी समझिए।
इसमें कह रहा है कि क्रमशः, इसमें क्रमशः ओ पी, ओ क्यू और ओ आर पर स्थित बिंदु ए बी सी। ध्यान से देखो, इसमें क्रमशः ओ पी, ओ पी मतलब ये, और ओ क्यू, ओ क्यू का मतलब ये, और ओ आर, ओ आर का मतलब ये, इन पे स्थित बिंदु कौन कौन से हैं क्रमशः। देखो बच्चा कह रहा है क्रमशः का मतलब ये है कि ओ पी पर ए और ओ क्यू पर बी और ओ सी पर सी, ठीक है। देख लो तो ऐसे हैं भी। ओ पी अगर हम बात करें तो इस पे देखो ए है, अगर ओ क्यू की बात करें तो इस पे देखो ए बी है, और अगर ओ सी की बात करें ओ सी तो इस पे देखो, ओ सॉरी ओ सी नहीं ओ आर, ओ आर, इस पे बिंदु सी है, ये है ना। कह रहा है ये बिंदु इस प्रकार से हैं कि ए बी पी क्यू के पैरेलल है, समांतर है, यानी जो ये भुजा ए बी है छोटा वाला अंदर में, वो पी क्यू के क्या है, पैरेलल है। इसी तरह से कह रहा है जो पी आर है उसके समांतर ये दूसरा वाला बीच वाला ए सी है। तो इसमें कह रहा है अगर ये इसके बराबर समांतर है और ये इसके समांतर है तो फिर तुम क्या इसको यानी क्यू आर को बी सी के समांतर सिद्ध नहीं कर सकते हो क्या? वही तो करना है। चलिए करते हैं। सोल्यूशन स्टार्ट होता है यहाँ से। यहाँ पे लिखोगे हल, हल में लिखोगे गिवन, हिंदी मीडियम वाले लिखेंगे दिया है, गिवन और दिया है। क्या दिया भाई? ये हमें दिया है A B parallel P Q, इसको आप लिखो A B, A B parallel P Q, ये दिया है। A C parallel P R, ये भी दिया है, A C parallel P R given, okay, ये हमें दिया है। अब हम क्या करेंगे, देखो हमने पढ़ा है बीपीटी थ्योरम, आपको पढ़ाया थेल्स थ्योरम, जानते हो ना। अब हम ये इधर साइड का ये हिस्सा लेंगे, कहाँ से, ये यहाँ से हम ये पूरा हिस्सा निकाल लेंगे, हाँ इधर वाला ये पी क्यू वाला ये निकाल लेंगे, और उसके बाद क्या करेंगे, इनको बीपीटी थ्योरम लगा करके सिद्ध कर देंगे। और भैया अगर इनको और इनको इधर लगा देंगे तो ये अपने आप बराबर हो जाएगा। देखो कैसे, अगर इसमें से बच्चा आप आ, ये त्रिभुज ले लो, कौन कौन सा, O P Q, O P Q, तो इनका स्ट्रक्चर कुछ ऐसे बनेगा। नीचे साइड में देख लो, समझाने के लिए मैं बना रहा हूँ, बाकी आप मिटा सकते हो। हाँ चलो समझाने के लिए मैं बना रहा हूँ। इनका स्ट्रक्चर बाबू कुछ ऐसे बनेगा भाई, हाँ बोलो ऐसे बनेगा ना, इनका स्ट्रक्चर कुछ ऐसे बनेगा, आ, लेकिन आपको थोड़ा सा इसमें गड़बड़ लग रहा होगा, बट ये कुछ ऐसे ही बनेंगे। आ, अभी मुझे कुछ क्लियर करने दो, थोड़ा मुझे गड़बड़ लग रहा है ये, थोड़ा सा रुक जाओ। देखो इसमें फिगर में थोड़ा मिस्टेक है। ये फिगर में क्या ना यार, ये जो ओ है ना, ये बीचों बीच में यहाँ आकर के ऐसे मिल रहा है, ये ये है, ये फिगर है, यहाँ पे ओ है, तब जाके मिलेगा ना हमें मेन चीज। अब ये जो हमारा इधर साइड में बट रहा है, ये इतने में ही नहीं बटेगा भैया, ये थोड़ा सा और पार्ट में बटेगा, वो मैं आपको दिखा रहा हूँ कैसे निकलेगा, ध्यान दो।
देखो अब आप इन चित्रों पे ध्यान दो, बाकी चीज़ें छोड़ दो, सिर्फ फिगर पे ध्यान दो। हम त्रिभुज लेंगे बेटा, देखो क्या क्या त्रिभुज लेंगे, ध्यान देना। ओ पी क्यू, ठीक है, मतलब मैंने कौन सा ट्रायंगल सेलेक्ट किया इसमें से, यहाँ से देखो ओ पी क्यू, यही चीज़ मैंने काट के इधर रख दिया। जो मैंने बोला यहाँ तुमको कम समझ में आ रहा है, मैंने इसको काट के इधर दिखा दिया। जैसे इसमें से निकालूंगा मैं इसको काट के, तो ऐसे मैं यहाँ ला के रख दिया, ठीक है। लेकिन इसमें तुमको बड़ा अड़बड़ा लग रहा है, समझ नहीं पा रहे हो, ये ऐसे उल्टा काहे है, ये उल्टा है ना। मैंने O P Q, O P Q यहाँ से लिया, ओ पी क्यू इसको काट के यहाँ रख दिया। अब इसमें अगर मैं लगाऊंगा बीपीटी थ्योरम तुम कंफ्यूज हो जाओगे, कहोगे ऐसे कैसे हो गया। इसलिए इसको मैंने क्या किया, ऐसे पकड़ के इसको सीधा कर दिया। ये टेढ़ा है, सीधा करेंगे तो ऐसे बन जाएगा ये, समझो। जो भुजा ये पी क्यू वाली है, लंबी वाली, ये देखो पैरेलल है ना, ये नीचे आ जाएगी। मैं इसको उठा के, भाई कोई चीज़ अगर मान लो उल्टा है उसको उठा के सीधा रख दिया तो ये ऐसे हो जाएगा, पी क्यू नीचे आ जाएगा। ए बी देखो पी क्यू के ही पैरेलल है ना, है ना, और ऐसा कहा भी है, चित्र में भी कहा है, तो ये ऐसे हो जाएगा, वो हो जाएगा। अब आपको थेल्स थ्योरम याद आ रही होगी, अगर नहीं देखे हो तो कमेंट करके बताना। बीपीटी थ्योरम अगर नहीं देखे हो तो नहीं समझ में आएगा, कमेंट करना, मैं आपको दिखा दूंगा। अब चलो आगे की कहानी देखो क्या होता है, ध्यान दो, बहुत ही प्यार से देखो। देखो बच्चा, बीपीटी थ्योरम हमने ये सीखा था, अब चीज़ें हम ऊपर लिखेंगे, ठीक है। अब हम चीज़ें ऊपर लिखेंगे, लिखो यहाँ पर त्रिभुज, यहाँ पे लिखो त्रिभुज ओ पी क्यू में, ओ पी क्यू में, ठीक है। इसमें क्या लिख दो, बी पी टी प्रमेय से। इसमें अगर हम बीपीटी प्रमेय लगाएंगे तो जैसा कि हमने पढ़ा था कि अगर कोई त्रिभुज में किसी भी एक रेखा के समांतर कोई रेखा खींच दी जाए तो जो बीच वाली खींची हुई रेखा है वो उस त्रिभुज को इधर की जो भुजाएं हैं उधर की भुजाओं के अनुपात में बांटती है, ऐसे सिखाया था ना। हाँ देखो, तो ये हो जाएगा बच्चा ओ ए अपान ए पी, इसके अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, O A upon A P equal ये दूसरी तरफ की साइडों के अनुपात के बराबर होगा, यानी ओ बी अपान बी क्यू हो जाएगा, ओ बी अपान बी क्यू। आप कमेंट करोगे तो आपको बीपीटी थ्योरम का लिंक मिल जाएगा, बाकी डिस्क्रिप्शन में देखो आपको लिंक मिल सकता है, उसको देख लेना, ठीक है। तो आपका ये हो जाएगा, इसको बच्चा आप इक्वेशन नंबर फर्स्ट बना सकते हो, ठीक है। ये समीकरण वन हो गया। इसी तरह से जैसे मैंने इधर से लिया था वैसे इतने से तो काम चलने वाला नहीं है, ये अभी और भी चीज़ें कह रहा था, ए बी पी क्यू के समांतर है, इनकी सारी कहानी मैंने निपटा दिया, लेकिन अभी ये कह रहा है ए सी पी आर के समांतर है। जैसे इधर ए बी पी क्यू के समांतर था, वैसे इधर वाला ए सी पी आर के समांतर है। तो बच्चा इसको भी काट के निकालोगे, ऐसे अलग करोगे, ठीक है, जैसे मैंने इसको किया है। तो अब मैं इसको तो बता दिया इतना डिटेल में, उसको मैं इतना डिटेल में नहीं बताऊंगा, उसको तुम लोग समझ सकते हो, है ना।
लिखो त्रिभुज ओ पी आर में, लिखो इसी प्रकार त्रिभुज ओ पी आर में बी पी टी प्रमेय से। देखो ओ पी आर का मतलब समझो, ये त्रिभुज यहाँ से ओ पी आर, यानी अगर इसको तुम काटोगे तो फिर बना के दिखाऊं, ओ पी और ये आर, इसको काटोगे तो इसका ये पार्ट ऐसे निकल के अलग हो जाएगा, तो इसमें भी वही हो जाएगा, ओ सी अपान ओ आर, ऐसे तो कुछ बनेगा ना। बना के देखो क्या बनेगा। इधर साइड से बनाओगे ओ ए अपान ए पी बनेगा और इधर साइड वाला वही ओ सी अपान ओ आर बनेगा। तो लिखो क्या, इधर से बनाऊं ना, ओ ए अपान ए पी, जल्दी लिखो ओ ए अपान ए पी। जो बच्चे इसके पीछे के वीडियो नहीं देखे हैं कमेंट करके बताएंगे, वो पीछे वाले पार्ट देख लेंगे, उनको ये सब चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो एक सीरियल से सारे वीडियो देखो भाई, PVR STUDY इलाहाबाद चैनल और PVRstudy 3.0 चैनल पे सारे वीडियो हैं। ये हो गए, ये ओ सी अपान ओ आर के बराबर होंगे, ओ सी अपान ओ आर, जैसे मैंने उसको एक्सप्लेन किया था अच्छा से चित्र को बाल बांट बांट के अलग अलग ना, ये लिख लो। ये आपका इक्वेशन नंबर सेकंड हो गए। ये क्या हो गया बच्चा, इक्वेशन नंबर सेकंड। यहाँ पे अगर आप एक चीज़ देखो तो आपके एक पद बराबर हो रहे हैं, बोलो हो रहे कि नहीं हो रहे बच्चा, हो रहे ना। कौन, ओ ए अपान ए पी दोनों में है ना। अब तुम नीचे लिखोगे समीकरण फर्स्ट व सेकंड से, समीकरण फर्स्ट व सेकंड से अगर हमारे आ, ये लेफ्ट साइड इक्वल है तो राइट साइड भी इक्वल होंगे, तो इनको हम लिख सकते हैं O B upon B Q, लिख सकते हैं ना, O B upon B Q, इनको इक्वल कर सकते हैं ओ सी अपान ओ आर के। अब यहाँ से अगर आप ध्यान दो, जो भी हमारी यहाँ पे कहानी लिखी गई इनको ध्यान दो। अगर ओ बी, ये ओ बी और बी क्यू ये बराबर है ओ सी और ओ आर के बराबर है बच्चा, तो क्या हुआ फिर, ये ओ आर नहीं ये सी आर होगा यार, यहाँ पे कुछ मैंने गड़बड़ किया था क्या, ये ओ आर नहीं ये सी आर होगा। देखो कैसे, ये ओ सी अपान ये सी आर होगा ना, ओ आर तो फिर गड़बड़ हो जाएगा, ये सी आर है भाई, हाँ ठीक है, ये सी आर है। तो देखो हम सभी थेल्स थ्योरम जानते हैं, बीपीटी थ्योरम जिसे बोलते हैं, उसके अकॉर्डिंग अगर इनकी जो भुजाओं का अनुपात है उधर के बराबर है तो ये भुजाएं समांतर होंगी। तो आप नीचे लिख सकते हो क्या, अतः बी सी, इसके नीचे स्पेस है कि नहीं मुझे दिख नहीं रहा है, है ना जगह, चलो इधर साइड में मैं लिख दूंगा, उतना करने के बाद तुम यहाँ पे लिख लोगे, नीचे लिख लेना अपना, अतः B C parallel to B C, मतलब ये line parallel to Q R, लिखो क्यू आर होगा, होगा लिखो, क्योंकि उपरोक्त प्रमेय, उपरोक्त स्थिति बीपीटी थ्योरम से आती है, ठीक है। लिख दो रीजन अगर कहा जाए तो, क्योंकि उपरोक्त स्थिति, उपरोक्त स्थिति बीपीटी प्रमेय से आती है, बीपीटी प्रमेय से आती है, बस सिद्ध हो गया, इतना ही करना था, प्रूव करना था, हो गया। क्वेश्चन क्या कहता है, प्रश्न क्या कहता है, परिमेय संख्या 6.2 का प्रयोग करते हुए सिद्ध कीजिए, प्रूव कीजिए कि किसी त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाने वाली तीसरी रेखा, सॉरी तीसरी जो है भुजा के समांतर होती है। <clears throat> मतलब समझो कुल मिला के करना क्या है, इनका कहने का ये मतलब है कि जैसे मान लो ए बी सी एक ट्राइंगल है, तो इसमें मध्य बिंदु को मिलाने वाली, किन्हीं दो भुजाओं के मध्य बिंदु को मिलाने वाली रेखा, यानी ए बी और ए सी के मध्य बिंदु, ये इनको मिला रही ना ये रेखा, इसका मध्य बिंदु डी है ए बी का और ए सी का मध्य बिंदु ई है, इनको मिलाने वाली जो रेखा है कह रहा कि तीसरी भुजा के समांतर होती है, अर्थात डी ई समांतर होगी बी सी के, ये हमें प्रूव करना है। ये हमने बीपीटी थ्योरम में किया है। इसमें और लिखा है आगे ब्रैकेट में, याद कीजिए आप कक्षा नौ में इसको कर चुके हैं, है ना क्लियर। चलो अब देखते हैं क्या होगा इसमें, समझने की कोशिश करो आप लोग। हाँ देखो बच्चा, इसमें बहुत सारी चीज़ें हमें पता है। वो क्या पता है, अगर ये जैसी कंडीशन बता रहा है तो बीपीटी थ्योरम से अगर हम देखें तो इसमें हमें बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं। वो क्या दी गई हैं, ये ए डी ये डी बी के बराबर है। बराबर क्यों है, क्योंकि कह रहा है ये मध्य बिंदु को मिलाने वाली रेखा, यानी ये पहले कह रहा क्वेश्चन में छिपा है कि ए बी का जो मध्य बिंदु है वो डी है, है ना। तो ए बी का अगर मध्य बिंदु डी है बच्चा, तो ए डी और बी डी आपस में बराबर होंगे। तो आप इन्हें क्या लिख सकते हो, <clears throat> इधर साइड में हाँ आगे लिखो, फटाफट जल्दी से लिखो। यहाँ पे हम लिख सकते हैं ए डी इक्वल डी बी, ठीक है, इतने में कोई प्रॉब्लम नहीं ना। ए डी ये डी बी के बराबर है, ठीक है, no problem no tension, okay. चलो तो इसमें तुम एक काम कर सकते हो बच्चा, वो ये है कि चाहे को ए डी को डी बी के बराबर करो, और चाहे तुम इसमें एक काम कर लो A D upon D B equal का वन कर लो, ठीक है, <clears throat> ये भी हो सकता है। इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट मान लो, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना। आप समझिए, मैंने इधर साइड का हिसाब किया, ए डी डी बी के बराबर किया, तो मैंने इक्वेशन नंबर फर्स्ट बनाया। अब इधर भी ऐसे चलो, तो ए ई ए ई ई सी के बराबर होगी, क्योंकि भैया अगर ई मध्य बिंदु है ए सी का तो ये आधा आधा पार्ट में बांट रही है, तो इसे आप लिख सकते हो ए ई बराबर ई सी, लिखो। इसी प्रकार, इसी प्रकार ए ई बराबर ई सी, यानी ए ई बटा ई सी बराबर वन, ठीक है। वन का है यार, वन तो ऊपर हुआ है ना, दो हो जाएगा, ओ सॉरी, हाँ हाँ ये तो ठीक है, वन हो जाएगा, ये ठीक है, इसमें कोई लफड़ा नहीं ना, ना बच्चा। अब देखो समझो, ये समीकरण दो हो गया। अब समझने की आप लोग कोशिश करो, अगर आप equation number first and second देखो तो इसमें एल एच एस इक्वल है, इधर वन है दोनों में। तो अगर एल एच एस इक्वल है तो हम लिख सकते हैं कि इसका आर एच एस भी इक्वल होगा। समीकरण एक व दो से देखो, समझने की कोशिश करो, equation number first and second से हम लिख सकते हैं A D upon D B. लिखो बच्चा, A D upon D B equal A E. समझने की कोशिश करो आप प्यार से, हाँ देखो लिखो ए ई अपान कौन सा, ई सी, ठीक है, नो प्रॉब्लम, ई सी, ये हो जाएंगे आपके बराबर। और अगर ये बराबर हो गए तो, तो फिर क्या, अगर ये बराबर हो गए, आपने बीपीटी थ्योरम पढ़ा होगा, थेल्स प्रमेय जिसे बोलते हैं। अब नीचे आप लिख सकते हो इसलिए या अतः, अतः D E, D E parallel B C, ठीक है, पैरेलल बी सी, ब्रैकेट में लिख दो बीपीटी प्रमेय से, ठीक है, बीपीटी प्रमेय से, बीपीटी प्रमेय मैंने पढ़ाया, डिस्क्रिप्शन में देखो लिंक दी गई होगी, नहीं समझ में आता आप यूट्यूब पे सर्च कर लेना, बीपीटी थ्योरम मिल जाएगा, इसका क्या मतलब होता समझ जाओगे। तो ये प्रूव हो गया जो भी करना था, है ना, कितना आसान, कोई कंफ्यूजन नहीं ना। अगर किसी को कोई डाउट है तो आप निसंकोच कमेंट करके पूछ सकते हो, ओके। तो बच्चा इसमें देखो क्या क्या कह रहा है क्वेश्चन में, ध्यान दो पहले आप। कह रहा है कि एक चतुर्भुज मतलब क्वाड्रेटरल जिसका नाम है ए बी सी डी, ठीक है, कह रहा है कि विकर्ण यानी चतुर्भुज के जो विकर्ण है डायगोनल परस्पर बिंदु ओ पर इस प्रकार प्रतिच्छेदित करते हैं। प्रतिच्छेदित का मतलब होता है इंटरसेक्ट करते हैं, बिसेक्ट नहीं, इंटरसेक्ट करते हैं। कहां पर? बिंदु ओ पर। इस प्रकार से इनको प्रतिच्छेदित कर रहे हैं, ये बिसेक्ट कर रहे हैं, और सॉरी बिसेक्ट नहीं इंटरसेक्ट कर रहे हैं कि ए ओ अपान बी ओ है, ए ओ अपान बी ओ है। ये कह रहा है ऐसे प्रतिच्छेद करते हैं कि ए ओ बी ओ के बराबर है, सी ओ डी ओ के बराबर है, यानी ये सी ओ जो है वो, अ, डी ओ के बराबर है। ये कुछ इस तरह से बन रहा है। कुछ समझ में आया आपको? नहीं, देखो अभी सब समझ में आएगा, ठीक है। अ, ए ओ बी ओ के बराबर है, ये इसके बराबर है। आ, इसका मतलब कहने का ये है कि ये दोनों जो ये त्रिभुज बन रहे हैं एक प्रकार से समद्विबाहु की तरह बन रहे हैं। हाँ भाई, ये भुजा बराबर है, ये बराबर है कि नहीं? नहीं, बराबर नहीं है, अनुपात में है। चलो अब यहाँ से कुछ नहीं समझ में आएगा, लेकिन अभी जो आगे लिखूंगा वो समझ में आएगा। यहाँ पे लिखो दिया है हमें, गिवन है ए ओ अपान बी ओ। अभी देखो आपको सब समझ में आएगा। सी ओ अपान डी ओ, ये दिया ना बच्चा, ये दिया है।
अच्छा आप गेस करो, अगर इनका आप क्रॉस मल्टीपल करोगे तो ये A O into B D O और B O into C O हो जाएगा, हो जाएगा। यानी इसके माध्यम से तुम क्या लिख सकते हो, इसके माध्यम से ए ओ सी ओ को नीचे ऊपर लिख सकते हो, यानी हम लिख सकते हैं ए ओ अपान सी ओ। बोलो लिख सकते हैं कि नहीं भाई, क्रॉस मल्टीपल करोगे तुम आ जाएगा ना। हाँ, उसके बाद इसको क्या लिख सकते हो फिर, इस हिसाब से अगर इधर इसका क्रॉस मल्टीपल करोगे, इसका इधर करोगे तो वो भी उधर जाएगा, बटे में हो जाएगा, यानी वो बी ओ अपान डी ओ कर सकते हो इसको। ये लो बी ओ अपान ये डी ओ हो गया। अब लेकिन इसमें बहुत चीज़ें मिल रहा है, वो क्या मिल रहा है, अगर ए ओ अपान ये सी ओ हो जाता है और ये बी ओ अपान डी ओ हो जाता है, तब यहाँ पर चांसेस बढ़ जाते हैं आपके लिए। पता है क्या बढ़ते हैं, लिखो ब्रैकेट में, ये हो सकता है, इसमें मैंने कुछ किया नहीं, ये हो सकता है, मैंने केवल सीरियल चेंज किए बस, ठीक है। चलो अब देखो क्या करोगे आप, इसमें हमें सिद्ध क्या करना है, ये तो दिया है, लिखो सिद्ध करना है, इंग्लिश में लिखेंगे to prove, to prove, to prove क्या, इंग्लिश में लिखेंगे A B C D is a trapezium, Hindi में लिखेंगे ए बी सी डी, मतलब ये जो दिया गया है ए बी सी डी वो एक समलंब है। यहाँ पे देखो यही दिखाना है ना, दर्शाइए मतलब प्रूव कीजिए। लिखो सिद्ध करना है ए बी सी डी एक समलंब है, समलंब है मतलब ट्रेपेजियम है। ओके चलो इतना कर लिए बच्चा। देखो अब एक काम करोगे आप, एक काम आप ये करोगे, यहाँ पर ए बी जो है वो सी डी के समांतर है, ए बी सी डी के समांतर है भाई, ट्रेपेजियम है तो वैसे भी या वैसे दिख भी रहा है आपको, हाँ इसमें कुछ कहना नहीं है। आप यहाँ पे नीचे लिख सकते हो A B parallel C D, ठीक है। अब देखो एक काम आप कर सकते हो, इसमें आप कंस्ट्रक्शन करोगे, थोड़ी सी आप इसमें रचना करोगे। रचना क्या करोगे पता है आप, रचना ये करोगे बच्चा कि यहाँ से ऐसे इसको प्रतिच्छेदित करता हुआ आप एक बिंदु खींचोगे जो कि लगभग बीचों बीच बिंदु पे ही होना चाहिए। मेरा जो है ना, ये थोड़ा सा अजीब टाइप का बना है, इस वजह से ये बीचों बीच के थोड़ा उधर चला जा रहा है। तो एक प्रकार से ये जान लो ये ई एफ होगा, हाँ, जो कि लगभग बीचों बीच पे काटेगा। ये मान लो इसका मध्य बिंदु होगा, बस तुम इतना मान लो, ठीक है, ये समझ गए। लेकिन ये तो छोड़ो, अब ए बी ई एफ के समांतर होगी और सी डी के भी समांतर होगी, तो नीचे हम लिख सकते हैं यहाँ पर, पहले लिखो रचना या कंस्ट्रक्शन लिखो, ठीक है, लिख लिए, हो गया। लिख लो चाहे इसमें ए डी के मध्य बिंदु को बी सी के मध्य बिंदु से मिलाया जिसका नाम ई एफ रखा, ठीक है। उसके बाद आगे आप लिख सकते हो ए बी समांतर ई एफ समांतर सी डी, ठीक है, या फिर ई एफ समांतर ई बी समांतर सी डी कर दो, मतलब एक हुआ, ठीक है। अब चलो देखो, अब हमारे पास कई सारी संभावनाएं यहाँ पर हो गई। चित्र में थोड़ा सही कर लेता हूँ, फिगर थोड़ा गंदा लग रहा है मुझे, मतलब उस हिसाब से नहीं बना है, मैं चित्र थोड़ा सही कर रहा हूँ। चलिए रचना या कंस्ट्रक्शन के बाद आगे देखिए, मैंने फिगर को सुधार दिया है। इसमें देखो ए डी का मध्य बिंदु ई दिखना चाहिए, इसमें बी सी का मध्य बिंदु एफ दिखना चाहिए, जो कि दिख रहा है। अब देखो आगे कैसे करोगे, इतना हो गया, ठीक है। अब आप इसमें जो आपने ट्रायंगल नए नए बनाए उनको लेंगे, हम पहले ए सी डी में चलेंगे, ठीक है। कौन कौन त्रिभुज, ए सी डी, यानी इधर का जितना ट्रायंगल है इसमें लेंगे। अब नीचे आप लिखो प्रूफ, या फिर मतलब जो भी सिद्ध करना है, ठीक है, वो हम करने चल रहे हैं। उपपत्ति जैसे लिखते हैं, फिर हिंदी में इंग्लिश में लिख लो प्रूफ, ठीक है। चलो अब प्रूफ में क्या करोगे बच्चा, आप लिखो त्रिभुज, त्रिभुज, यहाँ पे प्रूफ लिख लो, या फिर उपपत्ति बोलते हैं ना, क्या बोलते हैं भाई, उसमें सिद्ध उद्ध करना जाता है, बड़ा अजीब सा हिंदी होता है। लिखो त्रिभुज ए सी डी में, देखो बच्चा ए सी डी, अगर तुम ए सी और डी लोगे तो इसमें एक चीज़ आपको मिल रहा है, अगर मैं इसको अलग करके आपको दिखा दूं तो हमें लगता है ज़्यादा बेहतर आपको समझ में आएगा ना। अलग कर दूं, देखो समझने के लिए मैं इधर साइड में अलग कर रहा हूं थोड़ा सेकंड के लिए, आप देख लो इनको। ये कुछ ऐसे बनेंगे जब तुम इसको अलग करोगे, ये ऐसे बनेंगे, और इसमें ऐसे ये भी जा रहा है रेखा, यहाँ पर ओ है क्योंकि मुझे इतना ही निकालना है ना, ए सी और डी, ये अलग करूँगा तो मैं ऐसे निकलेगा, इसका इतना निकल गया, ठीक है। और हाँ एक बात इसमें ये भी है, ये बीच में ऐसे लाइनिंग गई है तो ये भी ऐसे दिखेगी, लेकिन हमें इससे कोई मतलब है नहीं भाई। ये जो लाइन गई है बी डी वाली, ये भी इसी में ऐसे जाएगी, लेकिन हमें इससे कोई मतलब नहीं, हमें इतना लेना है। इसमें अगर हम देखें तो देखो ई ओ डी सी के समांतर है, है ना, और एक प्रकार से इसकी जो सिचुएशन बन रही है वो बीपीटी थ्योरम के अकॉर्डिंग बन रही है, बन रही ना कि एक भुजा के समांतर कोई एक दूसरी रेखा है। तो तुम क्या लिखोगे, यहाँ पे लिखो ए सी डी में ओ ई समांतर सी डी, लिखो ओ ई समांतर सी डी, लिखो O E parallel C D, okay. इतना लिख लो, चूंकि नीचे जगह मुझे कम लग रही है, अब अभी जगह है काफ़ी ना, ठीक है, इतना लिख लिया, चलो गुड। अब आप एक काम करोगे, आप एक काम क्या करोगे, लिखो A E upon E D, A E upon E D, नीचे लिखो, नीचे दिख रहा है ना, पूरा दिख रहा है, A E upon E D equal A O upon O C, A O upon O C. कुछ लोगों को समझ में नहीं आया होगा, लिख लो बाई बी पी टी थ्योरम, यानी बी पी टी प्रमेय से, ठीक है, बी पी टी प्रमेय से ये इतना हो गया। बी पी टी प्रमेय नहीं जानते हो तो कमेंट करके बताना, आपको लिंक मिल जाएगी वीडियो की, ठीक है, ओके। चलो ये हो गए आपके फर्स्ट एंगल से, इनको आप इक्वेशन नंबर फर्स्ट मान सकते हो, ये आपके समीकरण नंबर एक हो गए। अब इसी तरह से हम जैसे इसमें से ये निकाले हैं वैसे इसमें से एक त्रिभुज और निकालेंगे और फिर उसमें भी करेंगे, दो बन जाएंगे, फिर इसको हम प्रूव कर सकते हैं आसानी से। इसको लिख लीजिए, चूंकि मुझे मिटाना पड़ेगा लग रहा है, इसको इरेज करना पड़ेगा, तो आप लोग जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो वीडियो को रोक करके, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ, जल्दी करो। अब आप यहाँ पे ध्यान से देखो बच्चा, अब इसी तरह से आप दूसरे ट्रायंगल में लोगे, उसका नाम है बी सी डी, फिर आपका एक इक्वेशन और बनेगा, वो इक्वेशन जो मैंने मिटाया अभी मैं दिखाऊंगा, आप लोग तो कॉपी में लिखे होगे ना, ठीक है। तो अब देखो B C D, B C D अगर आप ट्रायंगल लोगे तो कुछ इस तरह से दिखेगा आपको इंटरफेस, इसलिए मैंने इसमें से निकाल के इधर आपको ये समझने के लिए दिखाया, इसको आपको नहीं बनाना है, ठीक है। मतलब हम बी सी डी ले रहे हैं तो हमारा कुछ इतना बनेगा जिसमें हमें ओ और एफ का भी काम होगा, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग आप चलोगे अगर बच्चा, तो इसमें क्या है देखो, ओ एफ समांतर है सी डी के, है ना, इसमें आप लिख सकते हो O F parallel C D, ठीक है। और ये तो है ही, अगर ये ऐसे सिचुएशन बनती है तो हम जानते हैं बी पी टी थ्योरम से ये O B upon D O और B F upon C F ऐसा आप कर सकते हो ना। तो लिखो B F upon C F, चाहे इसको पहले लिख लो B F upon C F equal इधर वाला जो है ओ बी और ओ डी, ठीक है, ये O B upon O D, ये आपका इक्वेशन नंबर सेकंड हो जाएगा। देखो मैंने ऐसा इसलिए लिखा है, ये बी एफ सी एफ को पहले ही इसलिए लिखा चूंकि इधर से के साइड इक्वल हो जाएंगे, बाकी आप उसको पहले इसको बाद में लिखो तब भी वही मतलब हुआ, ठीक है। इतना उतार लो, ये आपका इक्वेशन नंबर सेकंड हो गया बच्चा। अभी मैं फर्स्ट नंबर इक्वेशन आपके सामने ला रहा हूँ और फिर हम कंपेयर करेंगे दोनों की, ठीक है। चलो जल्दी इतना लिख लो, बहुत जल्दी करो। अब देखिए आपको यहाँ पे कुछ समझने वाली बात है, बहुत ईमानदारी से समझना तभी समझ में आएगा बच्चा। देखो हमारा जो इक्वेशन नंबर सेकंड है इतना आ रहा है, वो आपको दिख रहा है। इक्वेशन नंबर फर्स्ट बेटा ये आया था ए ई अपान ई डी, ठीक है, A E upon E D equal A O upon O C, ये आया था। लेकिन हमें स्टार्टिंग में क्वेश्चन में गिवन है ए ओ अपान बी ओ और सी ओ अपान डी ओ, ये हमें पहले से दिया है। और हमने इसमें अभी कुछ चेंजिंग किया था, ए ओ अपान सी ओ और B O upon D O, इसको हम कर सकते हैं, इसलिए किए थे जिससे आगे हमारे लिए हेल्प मिल सके। तो इसके अकॉर्डिंग जो दिया है नीचे देखो मैंने लिखा ना गिवन, इसके अकॉर्डिंग अगर हम यहाँ देखें तो क्या बराबर होगा आपका, सोचो ए ओ ओ सी इसमें भी है, ओ सी बोलो या सी ओ बोलो मतलब वही है। इसमें भी ए ओ अपान सी ओ या ओ सी इसमें भी है। तो हम एक काम कर सकते हैं, ए ई अपान ई डी कर सकते हैं, इसको बी ओ डी ओ के बराबर कर सकते हैं। क्यों करेंगे? क्योंकि हमारा इक्वेशन नंबर फर्स्ट एक नए रूप में आ जाएगा जो कि दूसरे के सिमिलर हो जाएगा, मतलब कुछ मिलावट इसमें, मतलब इसकी जैसे ये हो जाएगा। देखो इसे हम लिख सकते हैं ए ई अपान ई डी, और बच्चा इसको बराबर तुम कर दोगे किसके, ये जो बराबर है बी ओ अपान डी ओ से, ठीक है। ये आपका समीकरण एक का अब नया रूप बन जाएगा, ठीक है, समीकरण एक का न्यू वर्जन बन जाएगा ये इस तरह से। और समीकरण सेकंड से कंपेयर करो अगर, देखो इसका जो आर एच एस है बी ओ अपान ओ डी, इसमें भी देखो B O upon O D है कि नहीं, है ना। ये मत सोचना उसमें डी ओ पहले है वो बाद में, आप ए बी या बी ए लिख सकते हो, कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, ठीक है। तो आप नीचे लिखोगे समीकरण एक, यहाँ पे लिखो समीकरण एक व दो से, समीकरण एक व दो से हम कंपेयर अगर करेंगे बच्चा, इसमें भी हमारे आर एच एस इक्वल हैं तो एल एच एस बराबर कर सकते हैं, तो हम B F upon C F equal A E upon E D कर सकते हैं। तो तुम यहाँ पे एक काम कर सकते हो, B F upon C F equal A D, O sorry वो ए ई अपान ई डी आप कर सकते हो, ठीक है। ये आपने कर लिया। इसमें करना क्या था, इसमें ये कह रहा था अगर ये स्थिति बनती है तो इसको प्रूव करो एक समलंब है। समलंब का मतलब होता है जिसकी ये दोनों साइड जो हैं वो समांतर होती हैं और ये समांतर नहीं होती है, यही ना। ये हो गया। ये कंडीशन कब बनती है, देखो बी एफ कहाँ गया, ये B F upon C F और ए ई अपान ई डी। देखो बन रहा है ना, बी पी टी थ्योरम का पूरा नियम बन रहा है कि नहीं बन रहा है, उस तरह से नीचे जाके प्रूव हो गया ना, लास्ट वाला जो इक्वेशन नीचे बन रहा है। तो अब नीचे तुम क्या लिख सकते हो बताओ, सोच के बताओ क्या लिख सकते हो। अब नीचे आप लिख सकते हो अतः ए बी समांतर सी डी, ठीक है। इतना करने के बाद आप नीचे लिखोगे, देखो मैं जैसे बताऊं स्टेप बाय स्टेप वैसे करते जाओ, ठीक है। इतना सब कुछ करने के बाद ये जो मैं साइड में दिखाया हूँ, ये आपको समझाने के लिए दिखाया हूँ, जो घेरा हूँ जितना, इसको आपको लिखना या ज़रूरी नहीं है कोई, ठीक है। तो इतना आप लिख लोगे, उसको कुछ नहीं लिखना है, केवल समझना है बस, उसको लिखना नहीं था, मैं समझाने के लिए उधर साइड वाला बताया हूँ। इतना आपको कॉपी में कहीं भी फेयर साइड में नहीं लिखना, समझना है, कहीं बगल में लिख लेना। यहाँ तक करोगे, इसके बाद आप यहाँ लिख सकते हो अतः ए बी पैरेलल टू ये सी डी, ठीक है। और जब दो भुजाएं, यही तो समांतर हो रही ना भाई, हाँ ठीक है। जब दो भुजाएं समांतर हो जाएंगी तो ये क्या हो गया, समलंब का एक मिनिमम रिक्वायरमेंट थी वो पूरा हो गई, ये सिद्ध हो जाएगा। नीचे लिख दो अतः सिद्ध हुआ ए बी सी डी एक समलंब है, अतः सिद्ध हुआ ए बी सी डी एक समलंब।